हेलो फ्रेंड्स, मैं हिमांशु थापा एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं PW UPSC वाला में। जी हां, जैसे हमारा सिलसिला बन चुका है कि हम लोग weekly current affairs लेके आते हैं नेत्रा सीरीज में। Yes, current affairs from the eyes of UPSC, वही आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। और आज मैं आपके लिए 43 क्वेश्चंस लेके आया हूं जो कि आपकी weekly current affairs को एक बार फिर से पूरा रिवाइज करने वाले हैं। तो आप लोग इसी तरह बने रहें और इस वीडियो को जितना आप लोग प्रेम दे रहे हैं ऐसी प्रेम देते रहें। और अगर आप लोग नए हैं तो लिंक को शेयर जरूर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। तो आज के हम लोग अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं और हमारी पहली न्यूज जो है वो हमारी बात करती है आईयूसीएन के बारे में। ठीक है, तो यहां पर लिखा हुआ है with reference to IUCN, that is the International Union for Conservation of Nature, consider the following statements. ठीक है, तो यहां पर दो स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं आईयूसीएन के बारे में, तो देखते हैं क्या है ये। IUCN Red List of Threatened Species includes animals and plants species only. तो यहां पर बोला है जो आईयूसीएन का रेड लिस्ट है, ठीक है, वो उन, वो क्या है बेसिकली, तो रेड लिस्ट बताता है हमारे ऐसे एनिमल और प्लांट की प्रजातियों को, स्पीशीज को जो कि थ्रेटेंड है, ठीक है, जो कि क्या है आपके, जिसमें खतरा मंडरा रहा है। तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? चलिए अभी हम देखेंगे। दूसरी बात, species assessed on an IUCN green status of species is no longer in need of conservation. तो क्या वास्तव में जो आईयूसीएन में ग्रीन लिस्ट होती है, रेड लिस्ट तो, रेड तो मतलब खतरे की निशानी है, लेकिन क्या ग्रीन लिस्ट जो है उनको अब क्या कंजर्वेशन की जरूरत नहीं है? तो आइए इसका आंसर देखते हैं। और आंसर हम लोग देख रहे हैं यहां पर, ठीक है, जिसमें बताया है क्या कि अपने दोनों स्टेटमेंट जो है वो गलत है। ठीक है, यहां बोला गया है कि जो आईयूसीएन है हमारा, उसकी जो रेड लिस्ट होती है, red list of threatened species, इसमें आप एक चीज याद रखिएगा कि यहां पर आपको एनिमल्स आते हैं, यहां पे प्लांट्स आते हैं, लेकिन यहां पर आपके जो फंगाई हैं वो भी इसमें आते हैं। ठीक है, तो केवल एनिमल्स और प्लांट्स नहीं, इसमें फंगाई भी है। इसका मतलब स्टेटमेंट वन जो था वो करेक्ट नहीं था, गलत था। इसके बाद देखिए दूसरी चीज, the IUCN green status of species complements the red list by providing a tool for assessing the recovery of species, populations and measuring their conservation as success. तो यहां पर क्या बोला हुआ है ग्रीन स्टेटस के बारे में, दूसरी चीज भी समझ लीजिए। The green status of species also highlights the impact of past conservation and the dependence of many species on continued conservation efforts. तो यहां पर ये क्या बोल रहा है, यहां पर एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज बोल रहा है। यहां पर ये बोल रहा है कि जो ग्रीन लिस्ट है, है ना, वो ग्रीन लिस्ट ऐसा नहीं है, इसलिए नहीं है कि आपकी ग्रीन लिस्ट बन गई तो आपको अब no longer you need, you know, उनके लिए अब आपको कंजर्वेशन नहीं करना है। यहां पर यह बता रहा है कि ग्रीन लिस्ट जो है वो बताता है कि जो हम लोगों ने कंजर्वेशन करा उसका इंपैक्ट क्या हुआ। ठीक है, जो मतलब पास्ट में हमने किसी अगर स्पीशीज को कंजर्व करा तो उससे फायदा हुआ कि नहीं हुआ या नुकसान हुआ। ठीक है, तो यहां पर ये इन बारों में बात करता है। तो ये एक मिसकंसेप्शन है कि जो स्पीशीज ग्रीन लिस्ट में होते हैं उनको क्या नहीं चाहिए, उनको नीड नहीं है कंजर्वेशन की। तो इस तरीके से सेकंड स्टेटमेंट भी आपका क्या है, सेकंड स्टेटमेंट भी गलत है। इसका मतलब हमारा आंसर क्या हो जाएगा, इसका मतलब हमारा आंसर हो जाएगा D, neither one nor two, ठीक है, डी इसका आंसर होगा। तो ये आपकी पहली न्यूज थी। चलिए आगे देखते हैं हम लोग यहां पर। अब यहां पर क्या बात हुई है, recently the ISRO conducted a test on the trisonic wind tunnel. Wind tunnel है, ट्राइसोनिक विंड टनल, उस पे एक टेस्ट करा गया है। In this context consider the following statements. तो इसरो ने अभी क्या करा है, एक ट्राइसोनिक विंड टनल पे टेस्ट करा है, उसके ऊपर ये क्वेश्चंस हैं। तो पहला स्टेटमेंट क्या कहता है, पहला स्टेटमेंट कहता है the trisonic wind tunnel facilitates testing on object at the 8 times speed of a sound and supersonic. ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि जो हमारे ट्राइसोनिक विंड टनल हैं वो जो ऑब्जेक्ट है, ठीक है, जो टेस्ट, जिसका टेस्ट होने वाला है, वो क्या करते हैं, इसकी स्पीड जो होती है that is the 8 times of the sound and it is supersonic. तो सुपरसोनिक क्या होता है, सुपरसोनिक जो भी चीज है उसमें आपको एक चीज समझनी पड़ेगी, सुपरसोनिक वो स्पीड को बताता है जो कि साउंड से ज्यादा है। ठीक है, तो यहां पर बता रहे हैं साउंड से ज्यादा स्पीड पे यहां पर टेस्ट होता है। दूसरा स्टेटमेंट सही है कि नहीं ये बाद में देखेंगे। The trisonic wind tunnel is a system to aid the aerodynamic design of rockets and re entry spacecraft at very high speeds. तो ये बता रहा है कि ये जो आप देख रहे हैं ट्राइसोनिक विंड टनल, तो ये बेसिकली क्या है, ठीक है, तो यहां पर ये ट्राइसोनिक विंड टनल जो है, ऐसा बताया जा रहा है कि एक टनल है, ऑब्वियसली बात है, आपको समझ में आ रहा होगा टनल मतलब कि एक है ना गुफा टाइप की चीज है, टनल है, जिसमें आप जो आपके एयरक्राफ्ट्स हैं, ठीक है, जो आपके रॉकेट्स हैं, उनको आप क्या करते हैं, उनका एरोडायनेमिक्स को आप देखते हो सही है कि नहीं, मतलब वो बैलेंस्ड हैं कि नहीं। अगर वो स्पीड में चलेंगे तो ऐसा नहीं कि वो कहीं और किसी और जगह पे पहुंच जाएं, गलत ऑर्बिट पे पहुंच जाएं, है ना, या आपके कुछ मिसहैंडल हो, रॉकेट आपका टूट मतलब खराब हो जाए बीच में, राइट। तो ये एरोडायनेमिक डिजाइन जो होती है कि वो चीज बैलेंस्ड है कि नहीं उसको चेक करता है, ऐसा बोला है। और दूसरी चीज कह रहा है this facility is installed at the Vikram Sarabhai space centre, ठीक है, जो कि कहां पर है, जो कि आपकी त्रिवेंद्रम में है, केरला में है, ठीक। तो आइए देखते हैं कि आज स्टेटमेंट कौन कौन सा सही है। तो यहां पर आप पहली चीज देखिए, जो विंड टनल है वो फैसिलिटेट करता है क्या, टेस्टिंग अंडर 3 कंडीशंस। तीन कंडीशंस में यहां पर टेस्टिंग हो सकती है, तीन कंडीशंस में, ठीक है। कौन कौन सी, एक आपकी है सब सोनिक, सब मतलब होता है सोनिक से नीचे, और सोनिक का मतलब होता है at the sound of speed, तो सब सोनिक का मतलब है ऐसा टेस्ट जो कि स्पीड आपकी साउंड से जिसमें कम होती है, ठीक है। दूसरा यहां पर आप देखेंगे तो दूसरा कह रहा है स्पीड आप कर सकते हैं, साउंड की स्पीड पे टेस्ट कर सकते हैं। एंड तीसरा जो है वो सुपरसोनिक है, मतलब कि यहां पर आप तीन तरीके से टेस्ट कर सकते हैं, subsonic at the sound speed of sound and supersonic, तीनों कंडीशन पे आप यहां कर सकते हैं। दूसरी चीज, जो टनल का मेजरमेंट है, टनल का मेजरमेंट है that is 160 metres in length and has a maximum cross section of 5.4 metres, ठीक है। तो टन का टनल आप देख सकते हैं, बट टनल का एक मेजरमेंट भी यहां पर दिया हुआ है। लेकिन पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा था वहां पर कि सुपरसोनिक, सुपरसोनिक ही केवल टेस्टिंग हो सकती है, बट हमें यहां क्लियरली दिख रहा है कि यहां पर तीन तरीके की टेस्टिंग हो सकती है। इसका मतलब पहला स्टेटमेंट हमारा क्या था, गलत था।
अब यहां पर दूसरी चीज आप आइए बात करते हैं, ट्राइसोनिक विंड टनल जो है will aid the aerodynamic design of the rockets and re entry spacecraft by characterizing a scaled model by evaluating forces, moments, load distribution, unsteady pressures and acoustic level etcetera. तो यहां पर बेसिकली क्या है कि एरोडायनेमिक्स से जितनी भी रिलेटेड चीजें हैं, ठीक है, वो आपका क्या होगा यहां पर टेस्ट हो जाएगी, ठीक। तो एकदम सही है जो ट्राइसोनिक, देखो नाम से ही समझो यहां पर क्या लिखा हुआ है, ट्राइसोनिक। तो पहला स्टेटमेंट तो ऐसे ही गलत है आपका। ट्राइसोनिक मतलब क्या होता है कि तीन स्पीड में चलने वाला, सबसोनिक, साउंड की स्पीड और सुपरसोनिक, तो ट्राइसोनिक इसीलिए, ठीक है। दूसरी चीज, ये किस चीज के लिए बनाया गया है, तो जो आपके रॉकेट्स हो गए, एयरक्राफ्ट्स हो गए, उनके एरोडायनेमिक डिजाइन को चेक करने के लिए बनाया गया है, तो ये एकदम ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट आपका इसका मतलब क्या है, करेक्ट है। दूसरी चीज, तीसरा स्टेटमेंट कह रहा था ये कहां पर है इंस्टॉल्ड, तो ये विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर पे है जो कि तिरुवनंतपुरम पे है। तो तीसरा स्टेटमेंट भी आपका सही है। इसका मतलब आपका आंसर कौन सा सही हुआ, आपका आंसर सही हुआ सी, मतलब कि सेकंड और आपका थर्ड स्टेटमेंट सही है, पहला स्टेटमेंट आपका गलत है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन बात कर रहा है किसके बारे में, यहां पर बात हो रही है स्क्रैमजेट के बारे में, ठीक है। स्क्रैमजेट ये हमेशा न्यूज में रहता है, स्क्रैमजेट, रैमजेट, है ना, टर्बोजेट, ये सारी चीजें आप साइंस एंड टेक्नोलॉजी जब पढ़ते हैं तो वहां पर ये न्यूज में रहता है। तो यहां पर आइए हम लोग देखते हैं, यहां पर स्क्रैमजेट के बारे में जब बात कर रहे हैं तो scramjet allows supersonic combustion by breathing hydrogen and oxygen directly from the atmosphere during the flight instead of in a separate container for fuel. तो यहां पर बोला जा रहा है कि जो स्क्रैमजेट है वो डायरेक्टली हाइड्रोजन है ना और ऑक्सीजन को एटमॉस्फेयर से ले लेता है और उसको क्या करता है, उससे वो सुपरसोनिक कंबशन करता है। वो वहां पर आपका जो स्क्रैमजेट होता है उसमें इसके हिसाब से कोई कंटेनर, सेपरेट फ्यूल का कोई कंटेनर नहीं होता है। तो ये सही है कि गलत, इसको भी बाद में देखेंगे। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है it will help to launch satellite in a pre determined orbit at low cost, ठीक है। तो यहां पर यह बोला जा रहा है कि अगर आप इसको, इसको अगर आप यूज करते हैं तो यहां पर कॉस्टिंग में भी आपका क्या होगा, पैसा कम लगेगा, ठीक है। और यहां पर प्री डिटरमाइंड ऑर्बिट में आप क्या कर सकते हैं, इसको लॉन्च कर सकते हैं सैटेलाइट्स को इस रॉकेट की, इस, इस इंजन की मदद से, ठीक है। दूसरा है यहां पर scramjet engine works only at speeds lower than hypersonic speed. तो यहां पर बोला है कि जो हाइपरसोनिक स्पीड होता है उससे हमेशा ये कम में रहता है। तो आइए देखते हैं यहां पर हम लोग कि हमारा क्या स्टेटमेंट यहां पर सही है। तो स्क्रैमजेट के बारे में सबसे पहले समझ लो। Scramjet allows supersonic combustion by breathing oxygen. याद रखिएगा यहां पर क्या हो रहा है, by breathing oxygen and not hydrogen from the atmosphere, ठीक है। तो ये क्या करता है, कंबक्शन करता है किससे, ऑक्सीजन को लेता है एटमॉस्फेयर से, है ना, ड्यूरिंग इट्स फ्लाइट, जब ये उड़ रहा है। दूसरी चीज, it then allows the oxygen to mix with hydrogen already stored in a vehicle. तो यहां पर ऑलरेडी हाइड्रोजन है, ठीक है, ऐसा नहीं कि यहां पर कोई फ्यूल नहीं है, हाइड्रोजन यहां पर है। तो ये जो ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर से कैप्चर करता है उसके साथ रिएक्शन होता है और उसके साथ रिएक्शन के बाद क्या होता है, यहां पर कंबशन होता है, ठीक है। और इसके बाद क्या होता है, इसके बाद ऑब्वियस सी बात है कि जो डिजायर्ड थ्रस्ट चाहिए, जो पुश चाहिए, ठीक है, जिसकी वजह से आपका रॉकेट उड़ जाए, वो ये इंजन प्रोवाइड करता है, जिससे क्या होता है, जिससे जो सैटेलाइट है हमारा, वो सैटेलाइट उस थ्रस्ट से करेक्ट ऑर्बिट पे पहुंच जाता है जहां पर उसको जाना है, ठीक। तो पहला स्टेटमेंट ये है, इसका मतलब जो वहां पर लिखा हुआ है कि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन दोनों का एटमॉस्फेयर से लेता है, तो वो उसके हिसाब से आपका पहला स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत हो गया, इट इज इनकरेक्ट, ठीक है। If the engine in the launch vehicle can breathe oxygen from the atmosphere, that will reduce 70% of the propellant that has to be carried in the vehicle, ठीक है। अच्छा, इसमें क्या चीज बोली गई है, इसमें यह बोला गया है कि जो आपका इंजन है, ठीक है, जहां पर आपको क्या करना पड़ता है, ऑक्सीजन जो आपका है, ऑक्सीजन यहां पर आपका क्या कर रहा है, कम कर दे रहा है अराउंड 70%। तो ऑब्वियस सी बात है, ऑब्वियस सी बात है, क्या हो रहा है कि यहां पर जो प्रोपेलेंट है उसको व्हीकल में कम चीज को ट्रैवल लेके करना पड़ रहा है, ठीक। चलिए, उस आगे पहला स्टेटमेंट हमने देख लिया कि ये गलत है, मतलब कि इससे पहले वाला जो स्टेटमेंट था उसकी वजह से ये आप कह सकते हो उस आधार पे ये <clears throat> इस आधार पे वो वाला स्टेटमेंट आपका गलत है। इसके बाद the ISRO conducted next generation air breathing scramjet engines in order to launch satellites in a pre determined orbit at low cost. तो याद रखिएगा इसरो ने इसरो ने ऐसा आपका स्क्रैमजेट इंजन बनाया है जिससे जो प्री डिटरमाइंड आपका ऑर्बिट है, जहां पर आपको प्लेस करना है सैटेलाइट को, वहां पर आप सैटेलाइट को लो कॉस्ट में प्लेस कर सकते हैं, ठीक है। तो इसरो ने यह बहुत बड़ा काम करा है, ठीक। तो सेकंड स्टेटमेंट आपका सही है जो वहां पर लिखा हुआ है। The scramjet, a more advanced version of the ramjet engine, can operate efficiently at hypersonic speeds. तो यहां पर तीसरा स्टेटमेंट आपका क्या है, गलत है। तीसरा स्टेटमेंट यहां पर क्या कह रहा था, तीसरा स्टेटमेंट कह रहा था कि यह हाइपरसोनिक स्पीड पे काम नहीं कर सकता है स्क्रैमजेट, बट स्क्रैमजेट जो है याद रखिएगा रैमजेट का एक एडवांस वर्जन है, इसका मतलब वो हाइपरसोनिक स्पीड पे काम कर सकता है। तो यहां पर आप देखते हैं कि सेकंड स्टेटमेंट आपका केवल सही है, बाकी दो स्टेटमेंट फर्स्ट और थर्ड आपका क्या है, गलत है। इसका मतलब आपका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर सी हो जाएगा, मतलब only option two is correct. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। यहां पर यहां पर देखिए अब बात कर रहे हैं स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं उन पे देखते हैं। The National Food Security Act NFSA 2013 through the public distribution system PDS provides coverage ratio of up to 50% in urban and up to 75% in rural. ठीक है, तो यहां पर बोला गया है जो पीडीएस सिस्टम है हमारा पब्लिक पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, वो बेसिकली क्या कर रहा है, एक रेशियो में काम कर रहा है जिसमें वो 50% अर्बन में और 75% रूरल में आपका क्या कर रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन पीडीएस को कवर कर रहा है। ठीक है, ये किसके ये किसने बताया है, ये हमारा नेशनल फूड सिक्योरिटी 2013 के अकॉर्डिंग ऐसी चीज दी हुई है। ये सही है कि गलत, बाद में देखते हैं। The identification of eligible households is to be done by central government itself. तो हमें देखना है ये सेंट्रल गवर्नमेंट करता है या स्टेट गवर्नमेंट करती है, ठीक है, या कौन सी बॉडी करती है, तो ये भी स्टेटमेंट देखते हैं। चलिए आइए इस पे बात कर लेते हैं। पहला स्टेटमेंट आप देखिए क्या लिखा हुआ है। पहला स्टेटमेंट लिखा हुआ है up to 75% of the rural population and 50% of the urban population will be covered under targeted PDS, जिसको टीपीडीएस भी बोलते हैं, with uniform entitlement of 5 KG per person per month. ठीक है, जिसके अंतर्गत क्या है कि आप 5 केजी प्रति माह, है ना, पर मंथ 5 केजी जो है वो क्या कर रहे हैं आप, इंश्योर कर रहे हैं कि यहां पर फूड मिले। ये फूड नेशनल फूड सिक्योरिटी 2013 के अकॉर्डिंग है। ठीक, दूसरा स्टेटमेंट, मतलब पहला स्टेटमेंट आपका सही है, दूसरा statement, within the coverage under TPDS determined for each state the work of identification of eligible household is to be done by state and union territories and not by the central government. तो जो आपको एलिजिबल हाउस होल्ड है कि किस घर में आपका राशन जाना चाहिए, वो कौन डिसाइड करेगा, वो डिसाइड करेंगे स्टेट या यूनियन टेरिटरीज। इसका मतलब सेकंड स्टेटमेंट आपका जो है वो गलत है। तो यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में बात है, सेकंड स्टेटमेंट गलत है, पहला स्टेटमेंट सही है। इसका मतलब option A is your correct answer. ठीक है, चलिए इसके बाद हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर बात हो रही है इंडियन इकोनॉमी की। किसके बारे में बात हो रही है? इंडियन इकोनॉमी में बात हो रही है। The trade deficit comma difference between import and export. Trade deficit क्या होता है? It is a difference between import and export between India and China has decrease in last two years. तो ये कह रहा है जो ट्रेड डेफिसिट है, जो आपका व्यापार घाटा जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, कि मतलब कहने का अर्थ यह है कि चाइना ने, हमने चाइना से क्या करा है, चाइना से हमने ज्यादा सामान मंगाया है और चाइना को कम सामान हमने दिया है, तो उसके बीच में क्या हो जाता है, ट्रेड डेफिसिट हो जाता है। तो यहां पर यह कह रहा है कि जो ट्रेड डेफिसिट है वो लास्ट टू इयर्स में, दो साल में इंडिया और चाइना के बीच में कम हुआ है। मतलब कि हम लोग अब ज्यादा सामान जो मंगाते थे वो अब ज्यादा सामान हम लोग नहीं मंगा रहे हैं, या ऐसा भी समझ सकते हो कि हम लोग ज्यादा सामान उनको दे रहे हैं। ठीक है, तो दोनों केस हो सकता है। तो ये स्टेटमेंट सही है कि नहीं ये देखेंगे। दूसरा स्टेटमेंट कहता है USA was India's biggest trade partner in 2021। ठीक है, तो ये चीज 2021 एंड 22, ठीक, ये चीज देखनी है हमें। तो आइए देखते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। The trade deficit between India and China during 21-22 had jumped to 73.31 dollar billion dollar. ठीक है, इसका मतलब पहले हमारा कितना था, पहले था 44.03 बिलियन डॉलर इन 2020 एंड 21। तो इसका मतलब ये हुआ है, इसका मतलब ये हुआ है कि हमारा बढ़ा है उनसे ट्रेड डेफिसिट। ट्रेड डेफिसिट मतलब व्यापारी घाटा जो है वो बढ़ा है, हमने उनसे सामान ज्यादा मंगाया, ऐसा कम नहीं हुआ। तो पहला स्टेटमेंट आपका क्या है, जहां पर बोला गया कि डिक्रीज हुआ है, ये गलत है। ऐसी मानसिकता हो गई है एक्चुअली लोगों के अंदर, ऐसा सोचते हैं कि हम लोग बोलते हैं है ना, हमने उनके सारे ऐप बंद कर दिए, हमने उनके बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिनको मंगाना बंद कर दिया, तो हम लगता है ट्रेड डेफिसिट नहीं है। लेकिन आपको मालूम है चाइना बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स इंडिया में कर रहा है और उसके लिए गवर्नमेंट ने उसको अलाउ कर रखा है। तो ये एक भ्रांति जो है, इसीलिए क्वेश्चन यहां पर डाला गया है कि लोग ऐसा जो समझ रहे हैं, यूपीएससी भी ऐसे ही क्वेश्चन डालता है कि जो एक नॉर्मल आदमी सोचता है वैसा नहीं है। आपको इंटेलेक्चुअल लेवल पे समझनी है चीजों को, पढ़ना है, क्योंकि आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, किसी ऐसे ही आप छोटे से कोई ग्रेजुएशन या इंटर की पढ़ाई नहीं कर रहे हैं। ठीक है, चलिए दूसरी चीज यहां पर आप समझिए, द यूएस सरपाइज चाइना, ये बहुत बड़ी बात है।
कि US surpass China to become India top trading partner in the year 21-22। तो इस बार आप एक चीज समझ लीजिएगा कि जो 21 और 22 का साल रहा है उसमें चाइना से ज्यादा हमने ट्रेड यूएसए के साथ करा है और यूएसए हमारा क्या है, बड़ा एक आप कह सकते हो आप ट्रेडिंग पार्टनर बन गया है। The bilateral trade agreement between India and US in the year 2022 stood at US dollar कितना 119.42 बिलियन डॉलर, ठीक है, accounting for accounting for 11.5% of total India's trade, that is which is stood at what 1.03 trillion dollar. इसका मतलब क्या है कि जो हमारा टोटल ट्रेड है जो इंडिया ने करा है, ठीक है, इस साल में कितना करा है, 1.03 ट्रिलियन डॉलर का ट्रेड करा है यूएस डॉलर का। यहां पर उसमें से यूएसए जो है that is a big chunk, 11% से ज्यादा 119.42 बिलियन यूएस डॉलर जो है वो यूएसए के साथ हुआ है, जो कि चाइना को जिससे हमने क्या करा है, सरपास कर लिया है। तो आप यहां पर देख सकते हैं, आप यहां पर देख सकते हैं स्टेटमेंट में आपका स्टेटमेंट ये पहला वाला क्या है, पहला वाला स्टेटमेंट आपका गलत है और दूसरा वाला स्टेटमेंट आपका क्या है, सही है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग यहाँ पर, जो कि आपका सिक्स क्वेश्चन है। यहां पर आप लोगों ने न्यूज में सुना होगा सिंगापुर डिक्लेरेशन, है ना, न्यूज में हम लोगों ने सुना है सिंगापुर डिक्लेरेशन। तो ये सिंगापुर डिक्लेरेशन जो है ये बेसिकली किससे रिलेटेड है, ठीक है। तो यहां ऑप्शन है कि ये जो है it is related to address labour market challenges and finding solution in crisis situation, ठीक है। तो ये सही है कि गलत देखते हैं। The over exploitation of many vulnerable species as a result of unregulated international trade. तो हमको यहां पर देखना है कि यहां पर ये क्या स्पीशीज से है संबंधित, जो हम लोग देख रहे हैं कि अनरेगुलेटेड इंटरनेशनल ट्रेड हो रहे हैं उसकी वजह से, या सी आपका है कि इट इज टू प्रोमिलगेट, है ना, a set of principles concerning the equality of men and women. क्या it is something related to equality. And fourth one is promote health in the 2030 agenda for sustainable development, ठीक है। तो यहां पर अगर हम लोग देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि answer A is correct, it is to address labour market challenges and finding solution in crisis situation, है ना। और इसका कंटेक्स्ट क्या रहा है बेसिकली कि जो 17th Asia and the Pacific regional meeting of the International Labour Organization that is known as APRM of ILO, ठीक है। ये क्या होता है, Asia and Pacific regional meeting APRM of ILO, जो हुआ 17th, कहां पर, सिंगापुर में हुआ। कहां पर हुआ है ये, सिंगापुर में हुआ है। यहां एक डिक्लेरेशन हुआ है, क्या, 10 पॉइंट प्रायोरिटीज यहां पर सेट कर गई हैं of national action for the member countries to deal with the issue of dwindling wages of workers, inflation and unemployment, ठीक है। इसका मतलब सिंगापुर डिक्लेरेशन जो है वो क्या बात कर रहा है, it agreed that social dialogue was essential to address the labor market challenges and finding solution in crisis situation. ये सारी बातें इसलिए हुई हैं क्योंकि कोविड के समय में बहुत सारी हम लोग ने, सोसाइटी ने, समाज ने सोशल जो है प्रॉब्लम्स को फेस कर रहा है, and that is because of unemployment, that is because of you know wages में आपका रिडक्शन हुआ है, तो इसलिए सारी बातें हुई हैं। तो पहला आपका स्टेटमेंट सही है। अब यहां पर बात करते हैं हम लोग सेवेंथ क्वेश्चन पे आ गए हैं, सेवेंथ क्वेश्चन पे बात करते हैं। इफ यहां पर पार्लियामेंट से आप प्राइवेट बिल से आपका जो है कंसर्न ये क्वेश्चन है, तो आइए यहां पर थोड़ा सा पॉलिटी को फिर से हम लोग देखते हैं चीजें। यहां पर पहला स्टेटमेंट यहां पर क्या बोला, पहला स्टेटमेंट बोला if any member of parliament even from ruling party who is not a minister issues a bill is known as private members bill. क्या बोला गया है यहां पर कि even any member of parliament, कोई भी member of parliament even from the ruling party, ठीक है, जो रूलिंग पार्टी है अगर उसका भी कोई ऐसा मेंबर है who is not a minister, है ना, जो कि मिनिस्टर नहीं है, ठीक है, जो कि मिनिस्टर नहीं है, वो अगर कोई बिल पेश करता है तो उसको भी हम क्या बोलते हैं, उसको भी हम बोलते हैं प्राइवेट मेंबर्स बिल। ठीक है, तो क्या ये सही है, देखेंगे अभी। The private members bill has never passed in Lok Sabha. ठीक है, यहां पर यह बात याद रखिएगा कि इन्होंने क्या बोला है कि जो प्राइवेट मेंबर बिल है वो कभी भी लोकसभा में पास नहीं हुआ है, ऐसा बोला जा रहा है। सही है कि गलत अभी देखेंगे। Private members bill can be introduced and discuss only on Fridays, only on Fridays. अब देखिए एक चीज समझिएगा, ये जो क्लासेस आपकी आती हैं ये आपकी रिकॉर्डेड क्लासेस होती हैं, और इसमें आपको करना क्या होता है, जब ये क्वेश्चन के ऑप्शंस आप देख लें तो आपको पॉज कर लेना चाहिए और पॉज करके आपको यहां पर अपना आंसर लिख लेना चाहिए कॉपी में, ताकि आपको रियलाइज हो पाए कि आप यहां पर सही कर रहे हैं कि गलत कर रहे हैं। और फिर बाद में अभी जब मैं आपको सही आंसर बताऊंगा तो उसको आप बाद में करेक्ट कर सकते हैं, लेकिन उसको आप रॉन्ग मार्क करें, है ना, अपनी ओएमआर शीट में आप उसको रॉन्ग मार्क करें ताकि आपको पता चले कि कहां कहां पे वर्क आपको करना है, किस न्यूज को पढ़ना है फिर से। चलिए इसके बारे में बात करते हैं यहां पर। तो any member of parliament who is not a minister is referred to as private member. ठीक है, याद रखिएगा, भले ही वो रूलिंग पार्टी का हो या वो जो है अपोजिट पार्टी का आपका हो। ठीक है, तो यहां पर बात करेंगे a private member issues a private members bill. जो भी प्राइवेट मेंबर आपका इशू करेगा उसको हम क्या बोलेंगे, प्राइवेट मेंबर्स बिल। इसका मतलब स्टेटमेंट जो आपका वन है वो सही है। लेकिन दूसरा स्टेटमेंट कह रहा था, ठीक है, कि जो भी प्राइवेट मेंबर बिल आज तक पेश हुए हैं वो कभी भी लोकसभा में पास नहीं हुए हैं। तो इसको देख लेते हैं। 14 private members bills have become laws and the last time a private member bills was passed by both houses was 1970। ठीक है, याद रखिएगा इसका मतलब क्या है, इसका मतलब पास हो चुके हैं बिल, तो सेकंड स्टेटमेंट आपका गलत है कि कोई भी पास नहीं हुआ है। और थर्ड स्टेटमेंट आप देख लीजिए जो उन्होंने बात बोली थी, ठीक है, एकदम सही बोली थी, the introduction of the bill in house required one month's notice and can be introduced and discuss only on Fridays. तो यहां पर आप देखेंगे तो थर्ड स्टेटमेंट जो था जिसमें बोला गया था कि ये केवल और केवल इंट्रोड्यूस और डिस्कस कब हो सकता है, ओनली ऑन फ्राइडेज, और एक महीने की पहली नोटिस आपको देनी होती है। ठीक है, तो इसका मतलब ये सही है, सेकंड गलत है और फर्स्ट आपका सही है। One and three are correct, इसका मतलब सी ऑप्शन आपका क्या है, सही है। ठीक है, चलिए, sorry B option, this is B, right, this is B, तो this is B option, B option is correct. ठीक है, चलिए अब आते हैं हम लोग यहां पर। एट्थ क्वेश्चन हमारा कह रहा है with reference to fertiliser subsidy in India consider the following statement. तो हमारे जो फर्टिलाइजर्स पे हमें सब्सिडी मिलती है इंडिया में, उसके बारे में बात हुई है। सब्सिडी मतलब होता है छूट, है ना, तो जो छूट मिलती है हमें खरीदने में फर्टिलाइजर्स को, उसके बारे में बात है। यहां पर देखिए, only non urea urea based fertilizers, जिसमें यूरिया नहीं है वो fertilizers are regulated under the under nutrient based subsidy scheme. ठीक है, तो न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी स्कीम में इसके हिसाब से बोला गया है कि केवल और केवल वही आते हैं जो कि नॉन यूरिया बेस्ड होते हैं, मतलब कि जिसमें नॉन यूरिया नहीं होता है। अब यहां पर एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है ओनली, चलिए देखते हैं ओनली वाला स्टेटमेंट सही है कि नहीं। The department, department of fertilizers had made it mandatory for all the domestic producers to produce 100% urea as neem coated urea. दूसरा स्टेटमेंट ये कह रहा है कि जो हमारा फर्टिलाइजर का डिपार्टमेंट है उसने ये मैंडेटरी मतलब कंपलसरी कर दिया है सभी डोमेस्टिक प्रोड्यूसर के लिए जो भी इसका प्रोडक्शन कर रहे हैं, ठीक है, यूरिया का, कि ये 100% नीम कोटेड यूरिया होना चाहिए। सही है कि गलत ये भी देख लेंगे अभी हम लोग। ठीक है, the difference between the cost fertilizers, sorry, the difference between the cost fertilizers in open market and the actual amount paid by farmers is the subsidy which is paid by the government. तो ये सही बात है क्या कि जो डिफरेंस होता है, the difference between the cost fertilizer in open market and the actual amount paid by the farmer, जो असली पैसा दिया है फार्मर ने, वही क्या होता है, सब्सिडी होता है which is paid by the government. तो ये क्या सही है? चलिए इसको देख लेते हैं हम लोग यहां पर। यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर पता चल जाएगा आपको कि जो ऑल, याद रखिएगा, all non urea based fertilizers are regulated under nutrient based subsidy. ठीक है, the subsidy on urea is regulated by non urea policy. ठीक है, तो यहां पर क्या लिखा हुआ है, यहां पर लिखा हुआ है ऑल। ठीक है, और हम लोग ने बात किस पे करी है, ओनली पे बात करी है। ठीक है, ओनली पे बात करिए तो ओनली और ऑल में फर्क आप समझते हैं, तो इसलिए क्या हो जाएगा ये, इसलिए आपका ये गलत हो जाएगा। ठीक है, आ, तो ये इनकरेक्ट है, बेसिकली this is incorrect. ठीक है, दिस इज इनकरेक्ट। उसके बाद अगर हम लोग देखेंगे तो यहां पर 2015 में departmental of fertilizers had has made it mandatory for all domestic producers to produce 100% as uh, urea as neem coated urea. ठीक है, तो सेकंड स्टेटमेंट सही है भाई कि नीम कोटेड होना चाहिए जो भी यूरिया है। और थर्ड स्टेटमेंट आपका क्या है, the difference between the cost of production, ठीक है, import of a fertilizer and the actual amount paid by the fertilizer is क्या है, subsidy portion borne by the government. तो वो सब्सिडी का पोर्शन होता है जो कि वास्तव में गवर्नमेंट पे करती है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि तीसरा स्टेटमेंट भी आपका क्या है, गलत है यहां पर। ठीक है, तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो केवल और केवल आपका सेकंड स्टेटमेंट आपका सही है, सेकंड स्टेटमेंट आपका केवल सही है। ठीक है, अब यहां पर देखिए The world malaria report 2022, यहां पर एक और आपकी न्यूज आ गई कि जो वर्ल्ड मलेरिया रिपोर्ट है recently release by World Health Organization. तो आपको याद रखना होता है बेसिकली ऐसी रिपोर्ट जो आती है ना उस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में मालूम होना चाहिए आपको, किसने रिलीज करी है, इसकी एक लिस्ट बना लीजिए आप, है ना, कि आपका जो वर्ल्ड बैंक है, आईएमएफ है, डब्ल्यू एच ओ है, राइट, यूनेस्को है, ये कौन कौन सी रिपोर्ट्स रिलीज करते हैं, है ना, और उस रिपोर्ट रिलीज में क्या होता है वो आपको करंट से देखना है, लेकिन करते कौन है उसके बारे में बैकग्राउंड, आईएमएफ का बैकग्राउंड, डब्ल्यू एच ओ का बैकग्राउंड, ये सब आप याद कर लीजिए, ये पेपर में आता है आपके, ठीक है। द नेशनल, अब यहां पर देखिए कुछ बातें आपको समझनी होंगी, क्या समझना है, the national framework for malaria elimination that is NFME in 2016 by the Ministry of Health and Family Welfare was launched to eliminate malaria throughout the entire country by 2027। ठीक है, तो क्या ये सही है कि जो नेशनल फ्रेमवर्क बना था मलेरिया एलिमिनेशन के लिए, मलेरिया को खत्म करने के लिए, ठीक है, वो Ministry of Health and Family Welfare के अंडर था, और क्या वो वास्तव में लॉन्च हुआ था कि वो 2027 तक पूरा भारत या सॉरी पूरी कंट्री हमारी जो है वो क्या हो जाए, वो हमारी मलेरिया मुक्त हो जाए। Malaria is caused by a protozoa which spread through the bites of infected female Anopheles mosquitoes. ठीक है, तो आई होप आपको ये तो मालूम होगा। चलिए अब देखते हैं हम लोग यहां पर, यहां पर आप देखेंगे तो यहां लिखा हुआ है under the national strategic plan for elimination of malaria 2017 and 22, ठीक है, India has set its goal to eliminate malaria by 2027। ठीक है, तो ये पहला स्टेटमेंट आपका क्या है, करेक्ट है, एकदम सही है कि 2027 तक हम भैया मलेरिया से मुक्त कर देंगे, हम खत्म कर देंगे मलेरिया को यार, है ना, ये चीज बोली गई है। Malaria is caused by a protozoa known as Plasmodium, Plasmodium which spread through the bites of infected female, female Anopheles mosquitoes. ठीक है, तो यहां पर एनोफिलस जो मच्छर है हमारा, वो भी क्या फीमेल जो मच्छर है वो क्या करता है स्प्रेड, एक प्रोटोजोआ को स्प्रेड करता है जिसका नाम क्या है, प्लास्मोडियम। तो मलेरिया होता किससे है, तो याद रखिएगा मलेरिया होता है प्रोटोजोआ से। स्प्रेड कौन करता है, तो एक मच्छर करता है, काटने से उसके होता है, जो कि है फीमेल एनोफिलस मॉस्किटो। तो ये सेकंड स्टेटमेंट भी सही है, इसका मतलब आपका statement both 1 and 2 are correct. ठीक है, सी ऑप्शन सही है। अब देखते हैं हम लोग क्या, हम लोग देखते हैं अपना टेंथ स्टेट आपका क्वेश्चन। यहां पर बोला गया है कि Namami Gange programme is declared world restoration flagship by United Nations. क्या ऐसा है, वी विल सी. ठीक है, कि यहां पर नमामि गंगे प्रोग्राम जो है उसको डिक्लेयर करा है world, world restoration flagship United Nations ने। ठीक है, वी विल सी कि सही है कि नहीं। The Namami Gange initiative aims to revive key wildlife species including river dolphins, soft shell turtles, Otters and the hilsa shad fish. ठीक है, तो क्या ये वास्तव में ऐसा है कि जो हमारा नमामि गंगे इनिशिएटिव है उसका एम है कि वो क्या करे, रिवाइव करे हमारी कुछ वाइल्ड लाइफ स्पीशीज को, जिसमें कि आपके रिवर डॉल्फिन्स आ रहे हैं, जिसमें आपके टर्टल्स आ रहे हैं, सॉफ्ट शेल टर्टल्स, जिसमें ऑटर्स आ रहे हैं बेसिकली आपके, और आपके हिल्सा मछली आ रही है। क्या ऐसा है? We will see. The United Nations Decade on Ecosystem Restoration runs from 2021 to 2030। ठीक है, तो ऐसा बोला जा रहा है कि 2021 से लेकर 2030 तक इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग ये क्या है, it is decade of ecosystem restoration. कैसा डिकेड है? डिकेड ऑफ इकोसिस्टम रेस्टोरेशन। यहीं पर याद करते चलो, अगर सही है कि नहीं ये पता चलेगा बाद में आपको। To facilitate what? Global cooperation for the restoration of degraded and destroyed ecosystem. ठीक है, तो ये किस लिए है? ऐसा बताया जा रहा है कि टू फैसिलिटेट ग्लोबल कोऑपरेशन, है ना, वैश्विक सहायता किस चीज के लिए, कि वहां पर जो डिग्रेडेड और डिस्ट्रॉयड इकोसिस्टम है इनको फिर से सही कर पाए, इसको फिर से क्या कर पाए हम लोग, आ, आ, फिर से क्या कर लें, फिर से हम लोग इसको पुनः सही कर पाए, ठीक है, रिस्टोर कर पाए। तो यहां पर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये तीनों स्टेटमेंट क्या है, सही है। ये तीनों स्टेटमेंट जो थे ये सही है। पहला स्टेटमेंट जो बात आपकी करी कि यूनाइटेड नेशंस ने at the UN biodiversity conference, जो कि कहलाता है क्या, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 15, है ना, कहां हुआ, मॉन्ट्रियल में हुआ, recognise 10 grounds breaking efforts including the Namami Gange projects from around the globe for their role in restoring the natural world. ठीक है, तो उन्होंने नमामि गंगे प्रोग्राम को रिकॉग्नाइज करा है, उन्होंने कहा है, ठीक है, जो 10 उन्होंने बात करी है 10 ऐसे प्रोग्राम्स की, उसमें नमामि गंगे भी आता है। ठीक है, तो स्टेटमेंट 1 सही है। One of the Namami Gange projects क्या है वहां पर, लॉन्ग टर्म विजन इसका क्या है, गंगा को रिजुविनेट करने का, है ना, गंगा को रिजुविनेट करने का, फिर से गंगा में एक तरीके से कहने कहने का मतलब है गंगा को फिर से, है ना, लाइव करने का। और उसमें क्या करना पड़ेगा, उसमें आपको रिस्टोर करने पड़ेंगे। क्या रिस्टोर करने पड़ेंगे, जो कि गंगा से रिलेटेड, गंगा से रिलेटेड आपके मतलब गंगा में ही वो पाए जाते हैं एंडेमिक और एंडेंजर्ड जो बायोडाइवर्सिटी है, ठीक है, उसको रिस्टोर करने की कोशिश करी जाएगी। जिसमें, जिसमें आप देखेंगे, जिसमें आप देखेंगे तो हम लोग ने जो बात करी है, जितने भी स्पीशीज के बारे में बात करी है, ठीक है, वो सारी स्पीशीज भी आती हैं यहां पर। ठीक है, तो यहां पर यही बात करी गई है कि गंगा का जो रिवर इकोसिस्टम है उसके रेस्टोरेशन के लिए बात है, जिसमें वो सारी स्पीशीज भी आती हैं। तो यस, जो सेकेंड स्टेटमेंट है वो भी सही है, उनका रिवाइवल भी उसी में है। ठीक है, थर्ड स्टेटमेंट यहां पर देखिएगा, the United Nations decade on ecosystem restoration runs from 2021 to 2030 and is its purpose is to promote the United Nations environmental goals. तो थर्ड स्टेटमेंट भी आपका सही है, इसका मतलब आपका 1 2 3 डी स्टेटमेंट आपका सही है। ठीक है, ये हमने बात करी टेंथ क्वेश्चन की। आइए देखते हैं हमारा इलेवेंथ क्वेश्चन क्या है। इलेवेंथ क्वेश्चन यहां पर आप देखेंगे हाकुटो आर मिशन के बारे में है, ठीक है, जो कि न्यूज में आपने देखा होगा, आ, सुना है। ये किससे रिलेटेड है? It is related to the commercial lunar exploration programme. तो ये जो कमर्शियल लूनार है ना, चंद्रमा पे जो एक्सप्लोरेशन प्रोग्राम है उससे रिलेटेड है, या ये मैन्ड मिशन है स्पेस पे, या it is deep sea exploration in the Pacific Ocean, या it is the study of volcanic eruption near Tonga, Hakuto R mission. ठीक है, तो आइए देखते हैं। यहां पर आपको बता दूं कि recently a Japanese space startup, ठीक है, Space Inc launched its own private lander M1, याद रखिएगा प्राइवेट लैंडर है इनका M1 to moon under its Hakuto R mission. Hakuto R mission किसका है ये? नाम से ही नहीं समझ में आ रहा, जापानीज टाइप का कुछ है, हाकुटो, नारुतो, इस टाइप के नाम जो होते हैं जापानीज होते हैं, right. From the SpaceX Falcon 9 rocket. तो इन्होंने लॉन्च किससे करा है? स्पेस एक्स फाल्कन 9 रॉकेट है, उससे इन्होंने ये मिशन को लॉन्च करा है। Hakuto R mission is a multinational commercial lunar exploration programme operated by space. The mission is Japan's first ever lunar mission, ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है, याद रखिएगा। And the first of its kind by a private company, by a private company, ठीक है। This is one more thing very important. Its aim is to search for water deposits before touching down in the Atlas crater, which lies in the northeastern section of the moon's near side and measures more than 87 kilometer across and just over 2 kilometer deep. तो यहां पर क्या है, ये वाटर डिपॉजिट को चेक करना चाहता है, ठीक है, Atlantis, Atlas crater, Atlas crater जो है वहां पर, ठीक है। और ये एटलस क्रेटर बहुत ज्यादा गहरा है, लगभग 2 किलोमीटर डीप ऐसा बताया जा रहा है, और बहुत चौड़ा है, लगभग 87 किलोमीटर है, ठीक। तो पहला स्टेटमेंट जो है इसमें, पहला स्टेटमेंट सही था। ये जापान का, जापान का जो है कमर्शियल, आपका एक private commercial lunar exploration programme है। चलिए ट्वेल्थ क्वेश्चन को देखते हैं भाई। ट्वेल्थ क्वेश्चन क्या बात कर रहा है? ट्वेल्थ क्वेश्चन बात कर रहा है यहां पर कि मोनोसोडियम ग्लूटामेट बहुत बार न्यूज में रहता है, है ना, हम लोग इसको क्या बोलते हैं, मोनोसोडियम ग्लूटामेट, अजीनोमोटो, ठीक है। Monosodium glutamate is not naturally found and it is prepared artificially as a taste enhancer. तो ऐसा बोला जा रहा है ये नेचुरली नहीं है, इसको हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग टेस्ट एनहांसर के लिए आर्टिफिशियली प्रोड्यूस कर रहे हैं। It is made by fermenting carb sources like sugar beet, sugar cane and molasses. तो ऐसा बोला जा रहा है कि इसको क्या करते हैं, फर्मेंट करते हैं, और फर्मेंट करके कैसे सोर्सेज, कार्बोहाइड्रेट के सोर्सेज जैसे कि शुगर बीट हो गया, शुगर केन हो गया, है ना, ये सारे आपके। और मोलासिस, मोलासिस क्या होता है, जो गन्ने की गंदगी, गन्ने का रस जब निकाल लेते हैं तो उसमें जो गंदगी होती है उसको मोलासिस बोलते हैं, उससे बनाया जाता है इसको। It can be used to reduce overall sodium intake when used in place of salt, ठीक है। तो ये क्या कर सकते हैं हम लोग, it can be used to reduce overall sodium intake. अगर आपको सोडियम इंटेक कम करना है, ठीक है, अगर आप इसको सॉल्ट की जगह यूज कर देंगे तो आपका सोडियम इंटेक कम हो जाएगा इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग। तो इनमें देखते हैं कौन सा स्टेटमेंट आपके सही है। तो यहां पर हमको पता चलता है कि एमएसजी जो है ये नेचुरली प्रेजेंट होता है in many different foods, specially those that are high in protein. ठीक है, तो पहली चीज ये आर्टिफिशियली नहीं है, ये पहले से प्रोड्यूस होता है बहुत सारे, बहुत सारे जो हमारे प्रोटीन डाइट्स होते हैं वहां पर, जैसे कि chicken, beef, tomatoes, onion, cabbage, soy sauce, ketchup, mustard, mayonnaise etcetera, also in premade and packaged foods. ठीक है, तो यहां पर ये क्या बोल रहा है, यहां पर ये बोल रहा है कि ये आर्टिफिशियल फूड्स में भी, मतलब कि जो पैकेज फूड होते हैं उसमें भी, और नेचुरल फूड्स जो हैं उनमें भी प्रेजेंट रहता है। MSG is derived from L-glutamic acid and amino acids found in your body and many foods. तो ये हमारी बॉडी में भी है। हमारी बॉडी में क्या है, एल-ग्लूटामिक एसिड है जो कि एक अमीनो एसिड है। Amino acids are very, they are responsible. Amino acid जो होते हैं किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, प्रोटीन डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, तो वो हमारी बॉडी में भी है और कई अन्य ऐसे खाद्य पदार्थ हैं। It is made by fermenting carb sources like sugar beet, sugar cane and molasses. ठीक है, तो ये भी स्टेटमेंट सही है कि इसको हम लोग बनाते हैं, ये नेचुरली भी प्रेजेंट होता है लेकिन इसको हम लोग बनाते हैं। कैसे बनाते हैं, इसको हम लोग शुगर बीट, शुगर केन और मोलासेस के को फर्मेंट करके, ठीक है, जैसे बियर बनाई जाती है जौ को फर्मेंट करके, बार्ले को फर्मेंट करके, वैसे इसको भी फर्मेंट करके हम लोग बनाते हैं। ठीक, it can be used to reduce overall sodium intake when used in place of salt. तो आपका सेकंड स्टेटमेंट सही है और थर्ड स्टेटमेंट आपका सही है, इसका मतलब पहला स्टेटमेंट आपका गलत है। ठीक है, तो सी आंसर इसका सही होगा, 2 एंड 3। अब हम लोग बात करेंगे यहां पर जब, तो आप बात करेंगे थर्टींथ हमारे क्वेश्चन की, और थर्टीन क्वेश्चन क्या बात कर रहा है, ये बात कर रहा है इंडियन इकोनॉमी के कॉन्टेक्स्ट में। और हम लोग हर बार जब भी नेत्रा हम लोग बनाते हैं तो नेत्रा में एक इंडियन इकोनॉमी के कॉन्टेक्स्ट में क्वेश्चन जरूर हम लोग लेके आते हैं। तो यहां पर जब बात हम लोग कर रहे हैं तो यहां पर क्या लिखा हुआ है, यहां लिखा हुआ है as the valuation of USD, ठीक है, यूएस डॉलर जिसको बोलते हैं, increases with respect to the Indian rupees, the forex reserve increases. तो यहां पर बोल रहा है कि अगर यूएसडी जो यूएस डॉलर का वैल्यूएशन है अगर वो बढ़ेगा, ठीक है, with respect to Indian rupees, तो क्या होगा, हमारा जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है वो इंक्रीज होगा, फॉरेक्स रिजर्व हमारा इंक्रीज होगा, ऐसा बोल रहा है। सही है कि नहीं, will see. If domestic price inflation is higher it could lead to the devaluation of currency. याद रखिएगा कि अगर हमारे घरेलू, आ, जो मूल्य है उसमें अगर महंगाई आती है, ठीक है, अगर वो आपका बढ़ता है, वृद्धि होती है, तो ये क्या करेगा, ये हमारे जो करेंसी है, जो हमारा रुपी, जैसे हमारे केस में रुपीज, इंडियन रुपीज, उसकी वैल्यूएशन को डिवैल्यूए हो जा, वो डिवैल्यूएशन हो जाएगा वहां पर, उसकी वैल्यू को कम कर देगा। सही है कि नहीं, we will see. If there is high demand to import oil, it can cause rupees value to drop. अगर हम लोग क्या करें, अगर हम लोग इंपोर्ट करें ऑयल, जो कि यूएस डॉलर में करते हैं, इंपोर्ट करें अगर हम लोग ऑयल, तो क्या ये रुपी की वैल्यू को गिरा देगा, डिवैल्यू, डिवैल्यूएशन करेगा? We will see. तो यहां पर देखते हैं हम लोग, यहां पर अगर आप लोग देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो हमारा पहला स्टेटमेंट है, the first statement, it is completely wrong, ठीक है, क्योंकि अगर यूएस यूएसडी हमारा इंक्रीज हो रहा है रुपी के पर्सपेक्टिव में तो मतलब पैसे की ताकत कम हो रही है, और पैसे की ताकत कम हो रही है तो हमारा जो फॉरेक्स रिजर्व है, वो फॉरेक्स रिजर्व क्या होगा, वो डिक्रीज होगा। तो यही बात कही है, with the decrease in the valuation of USD the forex reserve increases and vice versa। वही चीज, या तो भाई यूएस डॉलर की वैल्यू कम हो जाएगा, अगर यूएस डॉलर की वैल्यू कम हो जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है हमारे पास ज्यादा यूएस डॉलर है, हमारा प्राइस बढ़ जाएगा फॉरेक्स रिजर्व का जो हमने यूएस डॉलर को स्टोर कर रखा है, राइट। और यहां पर अगर आपका क्या हो, इंक्रीज हो जाएगी ये, तो ये वाला क्या होगा आपका फॉरेक्स रिजर्व हमारा डिक्रीज हो जाएगा। सिंपल सी बात है भाई, है ना। अगर हमारे रुपए की वैल्यू कम हो रही है, रुपए की वैल्यू हमारी रुपए की औकात बोल लो जिस तरीके से, है ना, अगर कम हो रही है, कहने का मतलब है कि अगर अगर मैं अगर मैं सौ रुपए से अगर एक यूएस डॉलर खरीद रहा हूं, ठीक है, और दूसरा केस ये है कि अगर मैं एक सौ दस रुपए से एक यूएस डॉलर खरीद रहा हूं, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि हमारा जो एक सौ दस रुपए हुआ है यूएस डॉलर की इंडियन रुपीस की वैल्यू में क्या हुआ है, बढ़ोतरी हुई है यूएस डॉलर की, तो हमें तो भैया ज्यादा पैसा देना पड़ रहा है यूएस डॉलर खरीदने के लिए, ठीक है। तो अगर ऐसा केस होगा कि जिसमें यूएस डॉलर हमारी इंक्रीज होगी तो उसमें फॉरेक्स क्या होगा, हमारा डिक्रीज होगा। या ऊपर वाला अगर केस हो जाए जिसमें हम सौ रुपए में ही, अभी तो खैर रेट सौ रुपए नहीं है, लेकिन मैं एग्जाम्पल के तौर बता रहा हूं कि अगर आप सौ रुपए से एक यूएस डॉलर खरीद रहे हैं एक सौ दस के हिसाब से, एक सौ दस से पहले एक सौ दस में खरीदते थे, अब आप क्या कर रहे हैं, अब आप सौ रुपए में खरीद रहे हैं, तो ऑब्वियसली भाई भाई फायदा है, है ना। तो यहां पर यही केस लिखा हुआ है फायदा वाला कि अगर वैल्यूएशन कम होगी यूएस डॉलर की तो हमारा फॉरेक्स रिजर्व आपका क्या होगा, इंक्रीज होगा, और वाइस वर्सा। तो पहला स्टेटमेंट क्या है आपका, पहला स्टेटमेंट आपका गलत है, ठीक है। दूसरा यहां पर अगर देखेंगे, higher inflation in India suggest that RBI has been creating rupees at a faster rate than the US, ठीक है, and the Federal Reserve has, ठीक है। तो यहां पर ये क्या बोल रहा है, कह रहा है कि जो यूएस का फेडरल रिजर्व है, आप जानते हैं जैसे हमारा आरबीआई है वैसे यूएसए में क्या है, फेडरल रिजर्व है। अगर हम बोल रहे हैं कि हमारा हायर इन्फ्लेशन है, अगर मैं बोलता हूं कि हमारे यहां महंगाई बढ़ रही है, इसका मतलब यह है, इसका मतलब यह है कि जो हमारे आरबीआई है वो पैसा फेडरल बैंक की अपेक्षा ज्यादा तेजी से छाप रहा है, ठीक है, इसका मतलब यह है। The value of any currency is determined by the demand for currency as well as its supply. याद रखिएगा जो वैल्यू होती है किसी भी करेंसी की, ठीक है, किसी भी करेंसी के बारे में अगर हम लोग बात करें, कोई भी करेंसी हो, not only US dollar, Indian rupee, yen, whatever, ठीक है, अगर हम लोग बात करें तो उसकी करेंसी की जो वैल्यू होती है वो किस पर निर्भर करती है, कि हमारा सप्लाई कितना है और उसकी डिमांड कितनी है। पता चला हमारा क्या है, डिमांड हमारी अगर बहुत ज्यादा है, सप्लाई बहुत कम है, तो ऑब्वियस सी बात है क्या होगा, उसके रेट बढ़ जाएंगे, है ना। तो अगर आप हर जगह पर, हर जगह पे आप केवल डील करेंगे यूएस डॉलर में, आप अगर चीजों को खरीदेंगे केवल यूएस डॉलर में, तो यूएस डॉलर की क्या होगी, डिमांड बढ़ेगी, लेकिन लोगों के पास यूएस डॉलर है नहीं क्योंकि फेडरल बैंक उतने छाप नहीं रहा है, तो क्या होगा, उसकी सप्लाई कम है, तो डिमांड ज्यादा है सप्लाई कम, तो पैसे की औकात बढ़ जाएगी। ठीक है, ये चीज आपको समझनी है। यहां पर एक चीज दूसरी और आप समझिएगा, तो इस हिसाब से क्या देखेंगे आप, इस हिसाब से देखेंगे कि when the supply of currency increases its value drops, on the other hand when the demand for a currency increases it value rises. तो स्टेटमेंट सेकंड इस हिसाब से सही है। दूसरा कह रहा है कि फॉरेक्स मार्केट में the supply of rupee is determined by the demand for imports, demand for imports and various foreign assets. So if there is high demand to import oil, it can lead to an increase in the supply of rupees in the forex market and cause the rupees values to drop. तो ऑब्वियस सी बात है, एक चीज बताइए मुझे आप, एक चीज बताइए, अगर हमें तेल चाहिए, है ना, हमें अगर तेल चाहिए तो ऑब्वियस सी बात है हमें इंडियन रुपीस देके हम पैसा खरीदेंगे, तेल खरीदेंगे। इंडियन रुपीस से क्या हुआ, इंडियन रुपीस हमने भेज दिया, लेकिन इंडियन रुपीस उनको चाहिए ही नहीं, तो वहां पर हमारी सप्लाई ज्यादा हो गई, डिमांड है ही नहीं उसकी, लेकिन हम क्या करें, हमारे पास तो इंडियन रुपी है, हम उसी से पेमेंट कर रहे हैं, तो हमारी सप्लाई बढ़ गई तो रुपी की क्या हुई, औकात कम हो गई। ठीक है, तो थर्ड स्टेटमेंट भी आपका सही है। आइए अब हम लोग देखते हैं यहां पर, अब यहां पर हम लोग देखते हैं दूसरा हमारा क्वेश्चन, और दूसरा क्वेश्चन कह रहा है a sitting member of either house of parliament, फिर चाहे वो लोकसभा हो चाहे राज्यसभा हो, और of a house of the legislature of any state can be appointed as governor. तो यहां पर बात हो रही है किसके बारे में, यहां पर बात हो रही है गवर्नर के बारे में, और आप जानते हैं कि गवर्नर के, गवर्नर जो है हमेशा न्यूज में बना रहता है, तो आपका ये ड्यूटी है कि गवर्नर चैप्टर बहुत अच्छे से आप पढ़ें, ठीक है, कहीं से भी पढ़ें, किसी बुक से पढ़ें, लेकिन बहुत अच्छे से सारे पॉइंट्स को कवर करें। तो यहां पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि जो हमारा गवर्नर है वो इधर राज्यसभा लोकसभा से बन सकता है या हमारी विधानसभा से भी वो बन सकता है। The state to which governor is appointed has no say in the appointment or removal. मतलब कि जिस राज्य के लिए आप उसको गवर्नर बना रहे हो उस राज्य का कोई हक नहीं है उसको हटाने का, या उसके अपॉइंटमेंट में कोई उसका रोल नहीं है, ठीक है, वो कुछ भी नहीं कह सकता है। The oath and affirmation of the governor are in the third schedule of the Indian Constitution. तो हमारी जो तीसरी अनुसूची है, थर्ड शेड्यूल है जो संविधान की, कॉन्स्टिट्यूशन की, उसमें इसके ओथ और अफर्मेशन के बारे में बात है कि ये अपना शपथ ग्रहण कर सकता है गवर्नर के बारे में। तो आइए देखते हैं कौन सी चीजें इसमें आपको एकदम सही मिलेंगी। तो यहां पर आप देखेंगे कि हमारा जो पहला स्टेटमेंट था कि a person eligible to the, you know, a, a person to be eligible for appointment as governor should be a citizen of India and have completed the age of 35 years. Article 157. Article 157. The governor shall not be a member of either house of parliament or a house of the legislate, legislature of any state. ठीक है, इसका मतलब पहला स्टेटमेंट हमारा क्या है, गलत है। और ऐसा कैसे दिया हुआ है, आर्टिकल 158 में इस बारे में बात करी कही गई है क्या कि हमारे गवर्नर की एज कितनी होनी चाहिए, 35 साल उसने कंप्लीट कर लेनी होनी चाहिए, और वो इंडिया का क्या होना चाहिए, सिटीजन होना चाहिए। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट आपका गलत है जिसमें बोल रहा था कि उसको मेंबर होना चाहिए हाउस ऑफ पार्लियामेंट का, ये एकदम गलत है, या वो विधानसभा का होना चाहिए, that is wrong. The state to which governor is appointed has no say in the appointment और रिमूवल, एकदम सही बात है, नहीं कह सकता कुछ भी। They are appointed by and can be removed only by the president, ठीक है। तो हमारे जो प्रेसिडेंट साहब हैं, राष्ट्रपति जो हैं, वही केवल क्या कर सकते हैं, वही केवल जो है हमारे गवर्नर को अपॉइंट कर सकते हैं। The oath and affirmation of the governor are in Article 159 of the Indian Constitution and not in the third schedule. याद रखिएगा ये बात बहुत इंपॉर्टेंट, क्या कि यहां पर आर्टिकल 159 जो है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, वहां पर इसके ओथ अफर्मेशन के बारे में बात कही गई है, थर्ड शेड्यूल में नहीं कही गई है, ठीक है। तो थर्ड स्टेटमेंट आपका क्या हुआ, गलत हुआ। इसका मतलब यहां पर हमारा पहला स्टेटमेंट गलत, यहां सेकंड स्टेटमेंट सही और थर्ड स्टेटमेंट अगेन गलत। तो आप ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा only two, that is B option is correct, ठीक है। अब यहां पर फिफ्टीन क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। यहां पर यह कह रहा है कि यहां पर जापानीज एंसेफेलाइटिस जो कि है, है ना, बहुत बहुत बार आप लोगों ने न्यूज में सुना होगा इस, इस पर्टिकुलर you know disease के बारे में। इसके फॉलोइंग स्टेटमेंट को समझिए आप। जापानीज एंसेफेलाइटिस वायरस जिसको जीईवी बोलते हैं is a flavivirus related to dengue, yellow fever and West Nile viruses. तो क्या ये सही है? क्या सही में ये हमारा जो है डेंगू से रिलेटेड है, या जिसको पीला बुखार बोलते हैं हम लोग येलो फीवर, उससे रिलेटेड है, या ये हमारा वेस्ट नाइल पश्चिमी नील जीवाणु जिसको बोलते हैं हम लोग वेस्ट नाइल वायरस, क्या उससे रिलेटेड है? We will see. Human once infected can infect feeding mosquitoes which can transmit further. तो अगर आप एक बार इंफेक्ट हो गए और आपको अगर किसी मच्छर ने काट लिया तो ये फर्दर इसको क्या करेगा, जाप, जापान एंसेफेलाइटिस को फैला देगा, ट्रांसमिट कर देगा, ट्रांसफर कर देगा। तो सही स्टेटमेंट इसमें क्या है? सही स्टेटमेंट इसमें यह है कि Japanese encephalitis virus that is the most important cause of viral encephalitis in Asia. Obviously बात है, आपने सुना होगा यहां पर इंडिया में भी बहुत है। It is a mosquito borne flavivirus and belongs to the same genus as dengue, yellow fever and West Nile viruses. तो याद रखिएगा, इट इज एकदम सही है कि it is a mosquito borne flavivirus जो कि बिलोंग किससे करता है, डेंगू से, डेंगू भी मच्छर से हो रहा है, येलो फीवर और वेस्ट नाइल वायरसेस से। तो स्टेटमेंट वन इज करेक्ट, सही बात बोली हुई है। JEV is transmitted to humans through bites from infected mosquitoes of the Culex species, mainly Culex triteno, tenio, tenuirinus, ठीक है, ये it is a tongue twister, तो आप देख लेना।
Humans once infected do not develop sufficient viremia to infect feeding mosquitoes. याद रखिएगा ये बात कि अगर एक बार आप इन्फेक्ट हो गए तो आपके अंदर सफिशिएंट वायरेमिया नहीं होता है जिससे मच्छर फिर से आपको काट के, कोई भी मच्छर काट के उसको ट्रांसमिट कर पाए। तो ये चीज गलत है, ठीक है। इसका मतलब सेकंड स्टेटमेंट आपकी गलत है। The virus exist in a transmitter transmission cycle between mosquitoes, pigs और वाटर बर्ड्स, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं एंजो एनजूटिक, है ना, एनजूटिक साइकिल। याद रखिएगा क्या कहने का मतलब है यहां पर कि अगर आपको काट लिया एक बार, कोई बात नहीं, काट लिया तो वो कोई और मच्छर आपको काटेगा तो वो फैलेगा नहीं। ऐसे तो जापान एंसेफेलाइटिस बहुत तेजी से फैल जाता। मॉस्किटो मॉस्किटो में ट्रांसमिशन होगा या मॉस्किटो पिग्स में हो सकता है, ठीक है, या ये वाटर बर्ड्स जो है उनसे हो सकता है, ठीक है। तो यहां पर सेकंड स्टेटमेंट आपका गलत है, पहला स्टेटमेंट सही है, सेकंड स्टेटमेंट आपका गलत है। इसका मतलब A is the correct answer, ठीक है। चलिए अब देखिए, यहां पर आपने देखा होगा इसका नाम कई बार सुना जाता है, बद्री कैटल, ठीक है। तो ये बद्री कैटल क्या है, किस चीज का ब्रीड है? तो क्या बफेलो का ब्रीड है, याक का ब्रीड है, काउ का ब्रीड है, या ये शीप का ब्रीड है? तो आंसर आपके सामने यहां पर है कि Uttarakhand plans genetic enhancement of its indigenous Badri cow. क्या है बद्री? काउ है। It is the first registered cattle breed of Uttarakhand which has been certified by the National Bureau of Animal Genetic Resources. ठीक है, याद रखिएगा ये सारी बातें बद्री के बारे में, क्या कि उत्तराखंड का it is the first registered cattle breed, ठीक है। और इसको सर्टिफिकेशन किसने दिया है? सर्टिफिकेशन दिया है National Bureau of Animal Genetic Resources ने। ये चीज याद रखनी है। It grazes on the medicinal herbs, medicinal herb इनका चारा है of the Himalayas. The Badri breed derived its name from the holy shrine of Char Dham Badrinath, ठीक है। ये बद्रीनाथ के पास आपको बहुत ज्यादा मिलता है और ये मेडिसिनल हर्ब्स जो हैं, ठीक है, जो दवा के रूप में हमारे पादप हैं, यूज होते हैं, प्लांट्स जो यूज होते हैं, उनमें ये ये खाता है, उन पे ग्रेज करता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, which of the following cause lead to anaemia diseases, ठीक है। तो डिजीजेस बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, एनीमिया के बारे में यहां पर बात है कि एनीमिया क्यों होता है, ठीक है। Which of the following can lead to, है ना, कॉज लीड टू एनीमिया, क्या हो सकता है जो एनीमिया को आपका एनीमिया हो सकता है जिसके कारण आपको lose red blood cells through bleeding, lead poisoning, thalassemia, deficiency of B twelve and B nine, deficiency of copper. तो यहां पर पांच चीजें हैं, है ना, और वी नीड टू अंडरस्टैंड कि किससे होता है। यहां पर याद रखिएगा आप कि ये ये जो है, ठीक है, ये जो है ये आपका लूज रेड ब्लड सेल्स जो कि ब्लीडिंग के होते हैं उससे हो सकता है, लेड पॉइजनिंग से होता है, थैलेसीमिया से होता है, deficiency of B twelve and B nine से होता है, एंड डेफिशिएंसी ऑफ कॉपर से होता है। तो एनीमिया जो है इन पांचों कारणों से हो जाता है। ठीक है, इसका मतलब option D would be your correct option. ठीक है, ये चीज समझिएगा। यहां पर लिखा हुआ है cause of anaemia, excessive blood loss over a long period of time. ठीक है, लंबे समय तक अगर आपके क्या हो, लॉस होता रहे ब्लड का, राइट, तो ऑब्वियसली बात है ब्लड की कमी हो जाएगी, एनीमिया हो जाएगा। लेड पॉइजनिंग के बारे में थोड़ा सा समझिए। Lead is toxic to your bone marrow, causing you to have fewer red blood cells. तो ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है कि अगर आप ये चीज समझिएगा कि लेड पॉइजनिंग कैसे काम करता है, जो लेड होता है that is toxic to your bone marrow, bone के अंदर जो आपका मैरो होता है उसके लिए ये क्या होता है, बहुत टॉक्सिक होता है, और ये रेड ब्लड सेल्स काउंट जो है उनको क्या करता है, कम कर देता है, जिससे खून की कमी हो जाती है। Thalassemia happens with a problem with haemoglobin formation. तो देखा होगा आपने हीमोग्लोबिन फॉर्मेशन नहीं होता है, थैलेसीमिया हो जाता है उनको। ठीक है, not getting enough iron, vitamin B twelve, folate और कॉपर इन दी डाइट। तो याद रखिएगा ये आपकी डाइट में होना चाहिए। What? Iron, vitamin B twelve, folate and copper. Inherited anaemia भी है, ठीक है, ये पैदाइशी होता है, है ना, आपका, आपकी, आपके खानदानी बीमारी चली आ रही है, वो भी होता है। ठीक है, अब आते हैं एटीन क्वेश्चन पे, और एटीन क्वेश्चन जो बात कर रहा है यहां पर, देखिए क्या बात करता है। The cloud cover results in higher minimum temperatures at night and lower day और मैक्सिमम टेम्परेचर्स। तो क्या सही में अगर बादल आपके छा जाते हैं, अगर बादल आपके होते हैं, तो क्या हमारा जो मिनिमम टेम्परेचर है वो ज्यादा होता है रात में, जितना होना चाहिए ठंडा होना चाहिए उससे गर्म रहता है, और क्या दिन में जितना हमारा मैक्सिमम टेम्परेचर होता है होना चाहिए उससे कम रहता है? तो बादल का क्या रोल उल्टा है, रातों को थोड़ा गर्म और दिन को क्या थोड़ा ठंडा कर देता है। ठीक है, और वो भी हम लोग देखेंगे क्या इस पे आंसर इसका सही है कि नहीं। Strong western disturbances are associated with crop failure across North India. तो क्या सही में जो हमारे वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेज हैं अगर वो बहुत ही ताबड़तोड़ स्ट्रांग होते हैं तो क्या उसकी वजह से जो नॉर्थ इंडिया है जहां पर राबी क्रॉप्स उगाए जाते हैं उनके लिए खतरनाक है? अब वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जिसको पश्चिमी विक्षोभ भी बोलते हैं, originating in the Mediterranean travels from the western to the eastern direction with the westerly jet streams. तो क्या सही है कि ये वेस्ट से ईस्ट की तरफ आता है, मेडिटेरेनियन की तरफ? आइए देखते हैं इन तीनों का आंसर। यहां पर आपको समझ में आ जाएगा कि जो क्लाउड कवर है, है ना, क्लाउड कवर रिस्ट्रिक्ट्स इंसोलेशन, मतलब कि जो सन से आपका रेडिएशन आ रही है उसको रोकने में ये काम करता है, रोकता है। Therefore it results in higher minimum temperature at night and lower day और मैक्सिमम टेम्परेचर्स। देखो एक चीज समझो आप, यहां पर, यहां पर जो इन्होंने बात बताई है इसका रिलेशन, इसका रिलेशन किससे है? इसका रिलेशन जो है ये है दिन के समय से। जो क्लाउड कवर यहां पर इंसुलेशन से रिलेटेड बताया है, यहां पर क्या, क्या है कि दिन में अगर आपके ऐसे क्लाउड्स हैं, अगर इस तरीके से आपके क्लाउड्स हैं, तो जो ये आप देख रहे हैं इस तरीके से रेडिएशन आ रही है, सोलर रेडिएशन, वो रिफ्लेक्ट कर जाएगी। और ऑब्वियसली बात है, अगर रिफ्लेक्ट कर गई तो दिन में जितना टेम्परेचर होना चाहिए, जो रेडिएशन हमारे अर्थ सरफेस पे पड़ती और हमारे अर्थ सरफेस को गर्म करती, वो तो पहले ही क्लाउड से क्या हुई, रिफ्लेक्ट हो गई। तो ऑब्वियसली बात है जो डे टेम्परेचर है वो कम हो जाएगा। लेकिन नाइट में क्या होता है, देखो यहाँ नाइट के बारे में बात है ना, तो नाइट में क्या होता है, हमारा अर्थ गर्म हो जाता है, अर्थ से निकलती है हमारी टेरेस्ट्रियल रेडिएशन। तो ये जो टेरेस्ट्रियल रेडिएशन है ये वास्तव में क्या होता है, ट्रैप हो जाती है, ये फंसी रह जाती है क्लाउड्स की वजह से। अब आप बोलेंगे फंसी रह जाती है, क्लाउड्स बेसिकली क्या है, क्लाउड्स जो हमारे हैं these are floating water droplets, ये बेसिकली हमारे क्या है, वाटर ड्रॉपलेट्स हैं, ठीक है। तो बेसिकली क्या है, वाटर वेपर की तरह है। और वाटर ड्रॉपलेट्स की एक खूबी होती है क्या, कि वो टेरेस्ट्रियल रेडिएशन है, जो अर्थ की हीट है उसको ट्रैप कर लेती है बेसिकली, ठीक है। तो ये पहला स्टेटमेंट जो था आपका एकदम सही था। दूसरी चीज, strong western disturbances can help resident farmers and governments avoid many of the problems associated with water scarcity, and weak western disturbances are associated with crop uh, failure and water problems across North India. तो याद रखिएगा, स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस आपको चाहिए ही चाहिए। आप बोलेंगे क्यों ऐसा क्यों बोल रहे हैं सर आप? बेटा इसलिए बोल रहे हैं ऐसा, इसलिए बोल रहे हैं ऐसा क्योंकि ये जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस है ना, ये वेस्टर्लीज विंड के साथ आते हैं। Mediterranean, Black Sea, Caspian Sea, यहां से मॉइस्चर पिक होती है और ये मॉइस्चर को आके कहां पर आपका रेनफॉल या प्रेसिपिटेशन करता है, तो जम्मू कश्मीर में, उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश के जो हिली रीजन्स हैं वहां पर तो ये स्नोफॉल करता है, ठीक है। लेकिन पंजाब, हरियाणा है ना, और वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, दिल्ली, ये जो रीजन्स हैं यहां पर ये भारी वर्षा करता है। और ये भारी वर्षा जो आपकी हैवी रेनफॉल होती है, it is very important for what, it is important for your crops. तो ये स्ट्रॉन्ग वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस बहुत अच्छा है। प्लस जो वाटर स्कार्सिटी, आप जानते हैं मानसून से बहुत पानी नहीं आता है इन रीजन्स में। इन रीजन्स में अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल का पानी बहुत ज्यादा नहीं आता है हमारे समर मानसून से, लेकिन वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस से पानी आता है, जिसकी वजह से जो अंडरग्राउंड वाटर, जो हमारा ग्राउंड वाटर है, वो ग्राउंड वाटर भी क्या होता है, ग्राउंड वाटर भी ऊपर आता है, उसका लेवल भी बढ़ता है। तो पानी की जो समस्या है उससे निजात मिलती है। लेकिन अगर ये वीक हो, अगर ये बहुत स्ट्रांग ना हो, बारिश बहुत ज्यादा ना हो, तो क्या होगा, तो ऑब्वियस सी बात है प्रॉब्लम, वाटर स्कार्सिटी आएगी, प्रॉब्लम आएगी, क्रॉप्स फेलियर्स होंगे, क्रॉप जितना मॉइस्चर चाहिए उसको उतना मॉइस्चर सॉइल में मिलेगा नहीं, राइट। इसलिए आप याद रखिएगा स्ट्रॉन्ग जो आपके वेस्टर्न, आपका वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस है वो जरूरी है आपका। तो जो पहले दिया हुआ स्टेटमेंट हमारा सेकंड कि नहीं है तो वो इनकरेक्ट है, जरूरी है। Western disturbances are storms that originate in the Caspian और Mediterranean Sea and bring non monsoonal rainfall to the north west India. तो हमारे जो नॉर्थ वेस्ट इंडिया है, मैंने आपको रीजन बता दिए, पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश है ना, जम्मू कश्मीर, हिमाचल, यहां पर आपका अच्छी खासी प्रेसिपिटेशन होता है। It is dragged eastward by high altitude westerly jet streams, जैसा मैंने आपको बताया। तो स्टेटमेंट थ्री भी आपका सही है। इसका मतलब आपका सेकंड स्टेटमेंट गलत है कि ये क्रॉप फेलियर के लिए जिम्मेदार है, नहीं, स्ट्रॉन्ग नहीं, weak western disturbances crop failure के लिए जिम्मेदार है, ठीक है। चलिए अब आगे आते हैं हम लोग और अपना देखते हैं उन्नीसवां question. Recently the prime minister release a commemorative coin, ठीक है, कोमो कोमेमोरेटिव कॉइन यहां पर रिलीज हुआ है एंड पोस्टल स्टैंप आपका यूज हुआ है। तो कोमेमोरेटिव कॉइन और पोस्टल स्टैंप जो आपका यूज हुआ है इन ऑनर ऑफ श्री अरविंदो, ठीक है, उनके बारे में आपको मालूम होना चाहिए। यहां से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है प्रीलिम्स में, ठीक है। तो देखते हैं हम लोग यहां पर पहला स्टेटमेंट कहता है the Vande Mataram was an English language weekly newspaper founded in 1905 by Shri Aurobindo, ठीक है। तो ये सही है कि नहीं देखते हैं। During the Second World War, Aurobindo asked to support the Allies and ensures Hitler's defeat. तो ये सही है कि नहीं कि वो हिटलर्स की डिफीट चाहता था? क्या सही में उसने बोला था कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में सब जो है वो अलाइज की, जो जर्मनी के अगेंस्ट काम कर रहे हैं, नाजीज के अगेंस्ट काम कर रहे हैं, उनका सपोर्ट करो। He was imprisoned in 1908 in Muzaffarpur conspiracy case. तो क्या ये तीनों स्टेटमेंट सही हैं कि नहीं है? आइए देखते हैं यहां पर, और आपको पता चलेगा कि पहला स्टेटमेंट आपका जो है गलत है। The Vande Mataram was an English language weekly newspaper published from Calcutta, founded in 1905 by Bipin Chandra Pal and was edited by Aurobindo. याद रखिएगा बिपिन चंद्र पाल है ना, ये वही बिपिन चंद्र पाल है, लाल बाल पाल, ठीक है, वही बिपिन चंद्र पाल हैं जिन्होंने इसको फाउंड करा था, इसको स्थापना इसकी करी थी, और इसका नाम क्या है, वंदे मातरम, जो कि इंग्लिश, आपका इंग्लिश लैंग्वेज का वीकली न्यूज़पेपर था, हर हफ्ते आता था। 1905 में लॉन्च हुआ था। अरविंदो क्या करते थे इसमें, एडिटिंग, एडिटर थे, ठीक है, एडिट करते थे इस न्यूज़पेपर को। Aurobindo was in support of the Allies and asked his you know your you can say supporters to support Hitler's defeat, ठीक है, अलाइज का हेल्प करो, हिटलर को डिफीट करो। तो सेकंड स्टेटमेंट सही है। He was imprisoned in the 1908 Alipore conspiracy case. आपने पढ़ा होगा अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस के बारे में, तो it was not Muzaffarpur, it was Alipore conspiracy case. तो सेकंड स्टेटमेंट आपका क्या है, गलत है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहां पर पहला स्टेटमेंट आपका गलत है, सेकंड स्टेटमेंट सही है और थर्ड स्टेटमेंट आपका गलत है। इसमें only two is the correct answer, that is your B option is correct, ठीक है। चलिए अब यहां देखते हैं, with reference to rare diseases consider the following statements, ठीक है। तो कुछ रेयर डिजीज के बारे में यहां पर बात कर रहे हैं हम लोग। According to WHO, a rare disease is defined as an is defined as an often debilitating lifelong disease or disorder with a prevalence of one or less per 10 lakh population, ठीक है। तो ऐसा बोला जा रहा है कि 10 लाख में एक को हो जाता है, ऐसी रेयर डिजीज है WHO के हिसाब से। सही है कि गलत, we will see. The national policy of rare diseases 2021 has categorized rare diseases three groups. तो ये बोला जा रहा है कि तीन ग्रुप में है, तो देखते हैं तीन ग्रुप अगर हैं तो कौन से हैं, ये स्टेटमेंट सही है कि नहीं है, कि तीन ग्रुप है भी नहीं, ठीक है। लेट्स अंडरस्टैंड दिस। तो यहां पर आपको समझ में आएगा कि जो डब्ल्यू एच ओ है वो कहता है कि जो आपके डिजीज है, ठीक है, वो डिजीज क्या है, वो एक या उससे कम एक हजार लोगों में होती है, ठीक है, एंड नॉट टेन लाख। तो वहां पर क्या लिखा हुआ है, टेन लाख लिखा हुआ है, यहां पर क्या है, वन थाउजेंड लिखा हुआ है। इसका मतलब स्टेटमेंट वन इज रॉन्ग, ठीक है। National policy for rare diseases 2021 में ये हुआ है। इसके बारे में हम लोग समझ लेते हैं क्या क्या चीजें हैं। It will be convened by the Department of Health Research with ICMR as a member, ठीक है। तो ये क्या कहा गया है यहां पर, यहां पर कहा गया it will be convened by the Department of Health Research, DHR जिसको बोलते हैं, with ICMR as a member. तो इस तरीके से ये चीज चलेगी। It is proposed to have a national registry for a database of rare diseases. तो एक और चीज इसमें प्रपोज करी गई है, क्या प्रपोज करी गई है कि एक नेशनल रजिस्ट्री होनी चाहिए, एक नेशनल रजिस्ट्री होनी चाहिए जिसमें आपकी कौन कौन सी रेयर डिजीज है उसके बारे में चीज होनी चाहिए। The policy aims to screen, detect rare diseases at early stages which will run in turn help in either prevention. तो ऑब्वियस बात है कई सारी ऐसी रेयर डिजीज है, अगर इसको हम लोग पहचान लेंगे तो प्रिवेंशन के तौर पे चीजें करी जा सकती हैं, ठीक है, जैसे कि वैक्सीनेशन, ठीक है। It aims to achieve this through the help of health and wellness centres, district early intervention centres and counselling. तो कैसे हम इसको अचीव कर सकते हैं इस एम को जो हम लोगों ने सोचा है, तो भाई हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स हो गए, उनके through district early intervention centres हो गए जो आपके है ना, उनके थ्रू, या जो आपके काउंसलिंग है उनके थ्रू हम कर सकते हैं। The policy has categorised disease in three groups. इसका मतलब आपका जो दूसरा स्टेटमेंट है वो सही है। कौन से ग्रुप है? पहला group disorders amenable to one one time curative treatment, ठीक है। तो ऐसे आपके डिसऑर्डर्स जो कि क्या है, अमेनेबल है वन टाइम क्यूरेटिव ट्रीटमेंट, एक बार के क्यूरेटिव ट्रीटमेंट से आपका सही होने वाले। दूसरा क्या है, those requiring long term और लाइफ लॉन्ग ट्रीटमेंट। कुछ आपके ऐसी रेयर डिजीज हैं जो कि बहुत लंबी जीवन भर चलती रहेंगी आपकी। थर्ड है diseases for which definite treatment is available but challenges are to make the optimal patient selection for benefit, very high cost and life long therapy, ठीक है। तो इसमें एक दूसरी चीज है क्या, दूसरी चीज ये है कि आपका थर्ड कैटेगरी ऐसी डिजीजेस के बारे में जिनका लाइफ लॉन्ग ट्रीटमेंट चलेगा लेकिन उसका परफेक्ट आप कह सकते हैं या आपका डेफिनेट ट्रीटमेंट उसका है, परंतु यह बहुत महंगा होगा, ठीक है, इसको अवेल कराना बहुत आसान नहीं होगा। तो पहला स्टेटमेंट आपका यहां देख सकते हैं, पहला statement it is not ten lakh it is one thousand, ठीक है, और दूसरा स्टेटमेंट आपका सही है। तीन कैटेगरीज में हमने जो है रेयर डिजीजेस को बांट रखा है भाई। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहां नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं with adherence with reference to association of South East Asian Nations, ठीक है, साउथ ईस्ट एशियन नेशंस जो है हमारे, ठीक है, जिसको आसियान बोलते हैं, आ, उनके बारे में समझिए थोड़ी सी बात, उनके बारे में आपको थोड़ा सा अब ये देख रहे होगे तुम, जब भी हम लोग ये नेत्र सीरीज में क्वेश्चंस को लेके आ रहे हैं तो एसोसिएशन पे बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो एसोसिएशन के करंट इनिशिएटिव्स उन पे क्वेश्चन, प्लस एसोसिएशन का बेसिक जो बैकग्राउंड है उस पे क्वेश्चन। तो आपको आसियान, मैंने पहले ही बताया, आईएमएफ, ये सारे सार्क, बिम्स्टेक, इनके बारे में मालूम होना चाहिए, ठीक है। The ASEAN was established in 1967।
With the signing of Bangkok Declaration. तो विल सी कि whether it is true और नॉट. ठीक है, Vietnam is the founding member of ASEAN. क्या सही में वियतनाम था वहां पर? Only one member country of ASEAN shares a border with India. केवल एक ऐसी कंट्री है जो इंडिया के साथ बॉर्डर शेयर करती है। तो ये देखो स्टेटमेंट बहुत ही अच्छे क्वेश्चन ये बना हुआ है और आपको मालूम होना चाहिए इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है। ठीक है, तो आप जानते हैं कि जो थर्ड स्टेटमेंट है जिसमें म्यांमार, म्यांमार हमारा जो है, चलिए उस पर बात करते हैं। म्यांमार शेयर करता है इंडिया के साथ boundary. The Association of Southeast Asian Nations ASEAN was established on 8th August in 1967 in Bangkok, Thailand, with the signing of ASEAN Declaration, Bangkok Declaration, by the founding fathers of ASEAN. Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand were the founding members. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है आपका कि यहां पर ये स्टेटमेंट पहला वाला सही है, ठीक है, लेकिन स्टेटमेंट सेकंड क्या कह रहा है? स्टेटमेंट सेकंड कह रहा है यहां पर कि यहां पर वियतनाम भी था। तो क्या यहां वियतनाम आपको दिख रहा है? क्या वियतनाम दिख रहा है? इसका मतलब आपका स्टेटमेंट सेकंड सही नहीं है। Brunei Darussalam joined ASEAN on 7th January 1984, followed by Vietnam on 28th July 1995, Lao PDR and Myanmar on 23rd July 1997 and Cambodia on 1999। ठीक है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि आसियान में फाउंडिंग मेंबर्स केवल कौन से थे? Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, केवल पांच कंट्रीज थी, है ना। बाद में कौन सी जुड़ी है? तो ब्रुनाई जुड़ी है, बाद में आपका वियतनाम जुड़ी है, बाद में आपका लाओ पीडीआर जुड़ी है और म्यांमार जुड़ी है, एंड then Cambodia भी इससे जुड़ गई है। लेकिन आप देखेंगे कि म्यांमार जो बाद में जुड़ी है वो हमारे इंडिया के साथ केवल एकमात्र ऐसी कंट्री है जो इंडिया के साथ बाउंड्री शेयर करती है। ठीक है, ये हो गया आसियान पे। इसका मतलब हमारा सेकंड थर्ड स्टेटमेंट सही था, सेकंड गलत था और फर्स्ट सही था, मतलब 1 and 3 is the correct answer, है ना, 1 and 3 is the correct answer. तो इसमें यहां पर आंसर सी दिया हुआ है, बोथ 1 एंड 2, इसको सही कर लेना, इट इज 1 एंड 3, है ना, ये 3 है, दिस इज 3, राइट। चलिए अब हम लोग देखते हैं यहां पर, which of the following is not a trans boundary river between India and its neighbouring countries. ठीक है, ट्रांस बाउंड्री मतलब समझते हो, जो बाउंड्री डिसाइड करे, ठीक है, इधर एक कंट्री इधर दूसरी कंट्री। तीस्ता, यारलुंग सांगपो, टोरसा, यांगसी, ठीक है, इसमें से कौन सी ट्रांस बाउंड्री रिवर नहीं है जो कि इंडिया और उसकी नेबरिंग कंट्री में, ठीक है। तो क्या सही में हम लोग यहां देखें यांगसी, टोरसा, इनमें से कोई भी ऐसी नहीं, क्या सभी शेयर करती है बाउंड्रीज? अब आपको एक चीज समझ में आ जाएगी यहां पर कि जो यांगसी है, ठीक है, यांगसी रिवर जो है ये फ्लो करती है कहां पर? चाइना के बीचों बीच फ्लो करती है, तिब्बत से ओरिजिनेट होती है और ईस्ट चाइना सी में जाती है, इंडिया से दूर दूर तक इसका नाता नहीं है। लेकिन टोरसा, टोरसा को अगर देखोगे तो चाइना, भूटान, इंडिया, है ना, इसके बीच में ये बाउंड्री शेयर करती है और ये ट्रिब्यूटरी है ब्रह्मपुत्र की। वहीं यारलुंग सांगपो जो कि ब्रह्मपुत्र खुद है, ठीक है, जिसका नाम तिब्बत में यारलुंग सांगपो है, राइट, वो इंडिया में एंटर करती है और इंडिया और चाइना के बीच में ट्रांस बाउंड्री मेंटेन करती है। वहीं तीस्ता के बारे में अगर हम लोग बात करें जो कि सिक्किम से निकल रही है और सिक्किम हिमालय से निकलती है रादर, और इंडिया और बांग्लादेश के बाउंड्री शेयर करती है, तो डी ऑप्शन वाज करेक्ट, ठीक है। अब यहां पर हम लोग देख रहे हैं क्या, अब हम लोग देख रहे हैं यहां पर दूसरा स्टेटमेंट र्यूगो। र्यूगो जो है वो न्यूज में आ रहा है। What is Ryugu? Ryugu जो है that is species of frog, an asteroid, space launch vehicle या मेडिसिनल प्लांट स्पीशीज। तो आप जानते हैं इसका आंसर जो है it it is what, it is your you know आपका जो एक कह सकते हैं आप कि आ, इसको नाम हमने जो दिया है एस्टेरॉइड को दिया है नाम, ठीक है, इट इज एन एस्टेरॉइड, ठीक है, ये याद रखिएगा, इट इज एन एस्टेरॉइड, ठीक, ये बहुत न्यूज में रहा है, इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। Asteroid Ryugu is a diamond shaped space rock, diamond shaped, diamond shape का है ये, ठीक है। The asteroid's name means dragon palace, means what, dragon palace, ठीक है, in Japanese and refers to a magical under water castle in Japanese folk tales. तो याद रखिएगा रियुगो जो है ये जापानीज फोक टेल्स में इसका बहुत ज्यादा नाम आपको नजर आता है। ये बेसिकली क्या है, ये ड्रैगन पैलेस है जहां पर एक मैजिकल अंडर वाटर कासल है, ठीक है, मतलब पानी के नीचे आपका एक मैजिकल कासल है, मैजिकल आप कह सकते हो महल है। Discovered in 1999, Ryugu is orbiting the sun between Earth and Mars and occasionally crosses Earth's orbit, which means the space rock is classified as potentially hazardous. याद रखिएगा खतरनाक है, बहुत क्षमता है। Through the body possess no imminent danger to our world. वो बेसिकली पोटेंशियली है, बट हमारे अभी तक कोई भी ऐसा डेंजर हमारे वर्ल्ड के लिए नहीं है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। यहां पर दूसरा क्वेश्चन है ऊनाकोटी टेम्पल, ठीक है, ऊनाकोटी टेम्पल जो न्यूज में है उसके बारे में समझिए। Unakoti temple was built under the patronage of Sena dynasty. Unakoti सही है क्या? Tripura's Unakoti is a UNESCO world heritage site. तो क्या सही में ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं? ठीक है, अगर आप देखेंगे तो यहां दोनों स्टेटमेंट आपको नजर गलत आएंगे। क्यों? It is a Shaiva, Shaivite जिसको बोलते हैं शिव को मानने वाले, Shaivite pilgrimage and dates back to the 7th and 9th centuries. The structure of the rock cut sculptures are gigantic and have distinct Mongoloid features, display almost the same mystical charm as the spellbinding figures in the Angkor Wat temples of Cambodia. ठीक है, तो इसमें क्या है, मैंगोलाइट फीचर्स दिख रहे हैं, मंगोल के जो लोग हैं जो कि शिव को मानते थे। जैसे कि आप अंकोर वाट टेम्पल कंबोडिया में जाएंगे तो वहां पर जो आपको जैसे फीचर्स हैं वैसे ही फीचर इसमें आपको दिख रहे हैं। ये Shaiva, it is the Shaiva, Shaiva मतलब होता है जो शिव को मानते हैं, शाइवा, ठीक है।
दूसरी चीज, so call it the Angkor Wat of North East. तो लोग इसको क्या बोलते हैं, इसको अंकोर वाट बोलते हैं, नॉर्थ ईस्ट का, हमारे उत्तर पूर्व भारत का अंकोर वाट भी इसको बोलते हैं, ठीक है। Unakoti becomes a major Hindu Shaivite pilgrimage site during the reign of Pala empire in Bengal, ठीक है। याद रखिएगा कि जो हमारा पाल एम्पायर था, पाल एम्पायर एंड नॉट सेना, तो पाल अंपायर में था, तो इसलिए पहला स्टेटमेंट आपका सही गलत है। Recently Unakoti is vying for UNESCO World Heritage Site tag with both the government and ASI working to preserve the series of Shaivite rock sculptures in the northern part of the state. तो ये बोला जा रहा है कि यहां पर जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है और जो गवर्नमेंट है वो चाहती है कि ये हेरिटेज साइट आपका क्या हो जाए, डिक्लेयर हो जाए, ताकि ताकि क्या होगा, ताकि आपका ये यहां पर जो रॉक कट, रॉक कट आपके स्ट्रक्चर है वो प्रिजर्व रहे, ठीक है। तो स्टेटमेंट सेकंड भी आपका गलत है। क्या बोल रहा था स्टेटमेंट सेकंड कि यूनेस्को हेरिटेज साइट है? नहीं, ऐसा नहीं है। और ये सेब की जगह क्या है, पाल डायनेस्टी जो हुआ करती थी, ठीक है, वो पाल वंश के बारे में बात है। पाल वंश आप लोग को याद होगा अगर आपने ट्राइपाइट ट्रापार्टाइट स्ट्रगल पढ़ा हुआ है, मतलब कि त्रिदलीय संघर्ष जिसको बोलते हैं, जिसमें आपके क्या थे, गुर्जर प्रतिहार थे, राष्ट्रकूट थे और पाल थे, है ना। तो ये वही पाल वंश, वही पाल डायनेस्टी के बारे में यहां पर बात है, ठीक है। अब चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर बात कर रहा है अगेन इंडियन इकोनॉमी के बारे में, ठीक है। इसके बारे में समझिए। Scheduled commercial banks have recovered more than half of the total write off in the last five years. तो जो टोटल राइट ऑफ हुए थे उसमें से आप ये कह रहे हैं कि इन्होंने उतना रिकवर कर दिया है, कितना, मोर देन हाफ, हाफ से ज्यादा जो राइट ऑफ हुए थे उन्होंने रिकवर करे। Bank write off NPAs to clean up their balance sheet, get tax benefits and optimise capital. तो बैंक जो होते हैं वो राइट ऑफ क्या करते हैं, अपने एनपीएस को, नाइन नॉन परफॉर्मिंग एसेट जो है उनको राइट ऑफ करते हैं, ठीक है, इसलिए ताकि वो अपने बैलेंस शीट जो है उसको क्लीन रख पाए और उसकी वजह से टैक्स बेनिफिट जो है और जो कैपिटल है उसको यहां पर देख पाए। तो यहां पर ऑप्शन पे आप देखेंगे अगर, तो according to finance ministry data scheduled commercial banks have recovered just 13% of the total write off in the last five years. केवल और केवल 13%, है ना, पैसा वापस ही नहीं आ रहा, राइट। तो स्टेटमेंट में गलत है। Write off refers to taking out a loan from the book of account, ठीक है। पहली चीज ये भी समझिए, राइट ऑफ लोन क्या होता है, राइट ऑफ क्या होता है, write off refers to a loan from the book of accounts. Bank write off NPAs to clean up their balance sheet, get a tax benefit and optimize capital in accordance with RBI guidelines and policies approved by the boards. तो सेकंड स्टेटमेंट आपका सही और थर्ड फर्स्ट स्टेटमेंट आपका गलत। अब आते हैं यहां पर एक और, meteors come to earth from leftover comet particles and bits from the asteroids. तो ऐसा बोल रहे हैं जो मीटियोर्स होते हैं, उल्का जो होती है, वो बेसिकली कहां से आती हैं, तो जो हमारे पुच्छल तारा या जिसको कॉमेट्स बोलते हैं उसका जो बच जाता है भाग वो आ जाता है लेफ्ट ओवर उनका, ठीक है, या छोटे छोटे एस्टेरॉइड्स के आप कह सकते हो पीसेस, छोटे छोटे भाग आ जाते हैं, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट ये सही है कि गलत, we will see. Unlike most meteor showers are Geminids meteor, ठीक है, ये जेमिनिड्स मीटियोर जो है shower originates Not from a comet but from an asteroid. तो यहां पर बोला है कि ज्यादातर जो आपके मीटियोर शावर्स होते हैं वो कॉमेट्स होते हैं, लेकिन ये जो है ये क्या है, जेमिनिड्स मीटियोर जो है ये आपका एस्टेरॉइड से हो रहा है and not from a comet. तो we will see this. The Geminids meteor shower is named after the constellation Gemini, from whose location in the sky the meteor shower appears to originate. तो यहां पर बोला जाए जो उसका नाम है वो नाम कहां से लिया गया है, एक कॉन्स्टेलेशन है, मतलब तारों का समूह है, तारों का शेप है, जिसको बोलते हैं जेमिनाई, ठीक है, मिथुन बोलते हैं हिंदी में, right. From whose location in the sky the meteor shower appears to originate, right. यहां पर अब आप यहां देखेंगे तो पहला स्टेटमेंट जो आपका है वो क्या है, करेक्ट है, क्योंकि meteors left over comet particles and जो एस्टेरॉइड बेल्ट्स होते हैं वहीं पर आते हैं हमारे अर्थ के ग्रेविटेशन की वजह से, ठीक है। अब actually when these objects come around the sun they leave a dusty trail behind them, ठीक है। तो ये आप कह सकते हैं जब ये सन के चारों तरफ आते हैं तो ये पुच्छल तारा एक तरह में दिखते हैं। The Geminids you know originate from an asteroid 3200 या इसको 3200 पाइथन भी बोलते हैं। Asteroid 3200 Phaethon takes 1.4 years to orbit the sun once, ठीक है, ये एक बहुत है जो कि आपका सही है, मतलब कि एक एस्टेरॉइड से इसका नाम आता है। The constellation of Gemini is the constellation of Gemini is it get the name from the shower, है ना। तो स्टेटमेंट सेकंड थर्ड भी आपका सही है। The Geminids meteor shower which peaks each year in mid December, जो कि आपका जो मध्य दिसंबर है जो कि अभी चल रहा है, is regarded as one of the best and most consistent annual meteor showers, ठीक है। तो ये बोलते हैं ऐसा कि जो मीटियोर शावर हो रहा है सबसे कंसिस्टेंट हमारा यही वाला है, जेमिनाई वाला, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 27वां क्वेश्चन, ठीक है, ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन पे हम आ गए हैं। यहां पर अगर बात करें एनवायरमेंटल एजुकेशन के बारे में, अवेयरनेस के बारे में और ट्रेनिंग के बारे में, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं EEAT, environmental education awareness training, इसके बारे में कुछ चीजें को थोड़ा सा समझ लेते हैं। पहला स्टेटमेंट इसमें क्या है, पहला स्टेटमेंट इसमें कह रहा है कि environment education awareness and training, that is EEAT, is a centrally sponsored scheme. देखो, centrally sponsored scheme implemented by the ministry of education. We will see कि ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है कि नहीं है, मतलब केंद्र के द्वारा वित्त पोषित है कि नहीं है, वी विल सी, ठीक है। Its objective is to promote environmental awareness and mobilise students participation in environmental conservation, ठीक है। तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, it is to promote environmental awareness and mobilise students participation in environmental conservation, ठीक है। तो जो हमारे आपके जो छात्र हैं, छात्रों के बीच में क्या है, अवेयरनेस फैलानी है ताकि वो क्या करें, पर्यावरण जो है हमारे उनका संरक्षण करें, एनवायरमेंटल एनवायरमेंट का जो है कंजर्वेशन करें, ठीक है। तो यहां पर हम लोग देखते हैं इस बात को, यहां समझते हैं। यहां पर देखेंगे it is a centre central sector scheme implemented by the Ministry of Environment, Forest and climate change. तो यहां पर याद रखिएगा कि जो मिनिस्ट्री है that is not education ministry, it is rather ministry of environment, forest and climate change. तो पहला स्टेटमेंट गलत। Its objective is to promote environmental awareness and mobilize students participation in environmental conservation. तो स्टेटमेंट सेकंड सही है। Grants in aid were sanctioned under this scheme for two major programs. यहां पर कुछ ग्रांट्स सैंक्शन हुए हैं। ग्रांट मतलब समझ रहे हो कि ग्रांट का पैसा नहीं होता, ग्रांट दे दिया जाता बस, है ना, उससे कुछ आप लोन नहीं है। ग्रांट, ग्रांट में आप पैसा दे दिया भूल जाओ, दान जिसको बोलते हैं, ठीक है। National green corps programme and the national nature camping programme, NNCP जिसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एनएनसीपी जिसको बोलते हैं। Under the national games programme, sorry, under the national green programme, more than 1 lakh eco clubs have been formed in schools and colleges to educate students and spread awareness of environmental issues. ठीक है, तो याद रखिएगा ये जो दो स्कीम्स इन्होंने लॉन्च करी है, उस स्कीम में जो हमारा नेशनल ग्रीन प्रोग्राम है वो बेसिकली क्या है, वहां पर एक लाख इको क्लब्स हम लोगों ने बना दिए हैं स्कूल्स और कॉलेजेस में, राइट। किस लिए? कि जो हमारे एनवायरमेंटल इश्यूज हैं उसके लिए स्टूडेंट्स में अवेयरनेस फैले। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, which of the following organisation has released the restoration barometer report 2022। तो यहां यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंट प्रोग्राम है, वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है, international union for conservation of nature है and food and agriculture organisation है। तो नाम से यहां पर समझ में आ जाना चाहिए बैरोमीटर रिपोर्ट कौन करेगा। ठीक है, तो यहां पर हम देखते हैं कि बैरोमीटर रिपोर्ट कौन कर रहा है, आईयूसीएन कर रहा है। ये रिलीज किसने करी है? आईयूसीएन ने करी है। क्या कर रहा है ये? ये बात कर रहा है, इसने जो यूज करा है word, it highlighted the use of barometer tool, only tool currently used by government to track progress on the implementation of restoration targets. Also highlighted the investments of 26 billion US dollar across 18 countries that about 14 million hectares of degraded landscapes as an area about size of Greece under the restoration. ठीक है, तो यहां पर ये जो बात है आईयूसीएन ने इसलिए ये करा है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, एक मिनट होल्ड करिएगा। तो अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन अपना देख लेते हैं और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर आप देख सकते हैं ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन है, जिसमें हम लोग यहां पर क्या बात कर रहे हैं, यहां पर बात कर रहे हैं देखिए इकोनॉमी की अगेन, ठीक है, कि which of the following is the factors of production. बीच बीच में स्टैटिक क्वेश्चंस भी यहां पर होने चाहिए। क्या लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप, ये सारे फैक्टर हैं? तो आप सबको मालूम होगा कि यस इट इज देयर. ये सारे जो हैं, ये सारे हमारे क्या होते हैं, फैक्टर कॉस्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ठीक है, तो आप अगर कोई बिजनेस आपको करना है, आपको कोई प्रोडक्ट, जब हम बात करते हैं फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है फैक्टर कॉस्ट। ठीक है, मतलब कि अगर कोई प्रोडक्ट है, सपोज अगर कोई प्रोडक्ट है तो उसकी एक कॉस्टिंग होगी यार, है ना। तो कॉस्टिंग कैसे आप निर्धारित करोगे? तो आप देखोगे लैंड, लैंड के लिए आप हो सकता है you know आपने कोई लैंड लिया उसके लिए पैसा आपको देना होगा, may be you know rent देना हो आपको। आप लेबर होंगे तो लेबर को आपको क्या देना होगा, सैलरी देनी होगी, वेजेस देनी होगी। अगर आपने कोई कैपिटल लिया है तो इस पे इंटरेस्ट दोगे, अगर आपने पैसा लोन वोन पे उठाया है तो इंटरेस्ट दोगे, ऑब्वियस सी बात है। और आप किस लिए इतना काम कर रहे हो, प्रोडक्ट किस लिए बना रहे हो, ऑब्वियस सी बात है प्रॉफिट कमाने के लिए, है ना, एंटरप्रेन्योरशिप आपके प्रॉफिट कमाने के लिए। तो ये जो है ये आपका सारा इसका जो पैसा है, ये सारे पैसे जो हैं ये इकट्ठा होकर क्या कहता है, फैक्टर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आता है। सपोज आपने अगर 100 पेन निकाले हैं, अगर आपने 100 पेन निकाले हैं तो 100 पेन निकालने के लिए अगर आप पेन बनाते हैं 100 पेन, डिजिटल पेन, आजकल डिजिटल जमाना है, 100 पेन अगर बनाते हैं और उसकी अगर आपकी कॉस्ट आती है, जैसे रेंट में आपने सोचे 1000 रुपए दिए, वेजेस में आपने 4000 रुपए दिए, इंटरेस्ट आप 2000 रुपए का दे रहे हैं, है ना, और प्रॉफिट का आपने मार्जिन लगाया 1000 रुपए, ठीक, तो आप 100 पेन पे 1000 रुपए प्रॉफिट कमा रहे हैं। तो इसके बाद क्या होगा, आप इसको कैलकुलेट कर लेंगे। आप क्या करेंगे, इसको कैलकुलेट कर लेंगे और कैलकुलेट करने पे आपका फिगर जो आएगा मतलब 8000 रुपए। तो 8000 रुपए सौ, 100 पेन के कितने आए, 8000 रुपए आए। तो एक पेन का कितना हुआ, आपने डिवाइड कर दिया, that is known as what, factor cost. इसके बाद इसमें क्या होता है, इसके बाद इसमें मार्केटिंग कॉस्ट जुड़ जाती है, इसके बाद इसमें इन्फ्लेशन जुड़ जाता है, बहुत चीजें होती है। बट बेसिक जो कॉस्ट होता है वो होता है फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन या फैक्टर कॉस्ट, जिसमें ये तीनों चारों चीज आपकी आती है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, 1 2 3 4, डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें अगर तो द बुक सूर्य सिद्धांत, याद रखिएगा Surya Siddhanta, an ancient book written in the Sanskrit language on astronomy is written by whom, ठीक है, किसने लिखी है ये, कि आर्यभट्ट ने लिखी है, वराहमिहिर ने लिखी है, भास्कर सेकंड ने लिखी है या ब्रह्मगुप्त ने लिखी है। तो आपको मालूम होना चाहिए यहां पर कि जो सूर्य सिद्धांत है that is written by Varahamihira, ठीक है। आर्यभट्ट ने क्या लिखी है, आर्यभट्टिया, ठीक है। यहां पर आप बात करेंगे भास-, भास्करा, अ, सेकंड की, तो इन्होंने क्या लिखा है, इन्होंने लिखा है, अ, सिद्धांत शिरोमणि, ठीक है, क्या लिखा है, सिद्धांत शिरोमणि, ठीक। और यहां पर ब्रह्मगुप्त ने लिखा है क्या, यहां पर ब्रह्मगुप्त ने लिखा है ब्रह्मास, अ, पूता सिद्धांत, ठीक है, ब्रह्मास पूत सिद्धांत, ठीक। तो ये संस्कृत के नेम है, tongue twister again. World economic outlook आपकी कौन पब्लिश करता है, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक आप सब जानते हैं, World Economic Forum, International Monetary Fund, World Bank या United Nations Economic and Social Council. तो यहां पर आप अपना आंसर सोच लीजिए। अब मैं बताता हूं आपको सही आंसर। यहां पर आंसर है इसका क्या, आईएमएफ। याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है आईएमएफ की, जो आईएमएफ निकालता है। IMF publish the World Economic Outlook report twice a year, ठीक है, based on data obtained from its consultation with the member countries governments, ठीक है। According to World Economic Outlook 2022 forecast global GDP growth of 3.3% for 2022, ठीक है। तो उसने बोला है कि 2022 के लिए उसने अनुमान लगाया है, फोरकास्ट करा है कि जो ग्लोबल ग्रोथ होगी वो कितनी होगी, 3.3% पर होगी, ठीक है, एंड 2.1% फॉर 2023। इसका मतलब 2022 में तो सही ग्रोथ हो गई, लेकिन 2023 में ग्लोबल ग्रोथ आपकी नीचे जाएगी। ठीक है, यहां पर एक चीज है, while a global recession is not in our baseline scenario, the global economy is likely to move even closer to the recessionary territory. तो आप जानते हैं जो युद्ध हो रहा है यूक्रेन और रशिया का, ठीक है, और इससे पहले जो पैंडेमिक आया है, तो उससे अभी तक इकोनॉमी उभर नहीं पाई है पूरे वर्ल्ड की। इंडिया ही में नहीं है दिक्कत, यहां पर इंडिया में ही दिक्कत नहीं आ रही है, पूरे वर्ल्ड में दिक्कत है इस समय, है ना। अगर आप लोग थोड़ा सा भी समझते हैं, पढ़ते हैं इकोनॉमी को, तो आपको पता होगा कि रिसेशन आने वाला है पूरे वर्ल्ड में, ऐसा माना जा रहा है। तो it is a very dangerous scenario, इसलिए सरकारी नौकरी ले लो जल्दी से पढ़ाई करके, ठीक है, आईएएस ऑफिसर बन जाओ। The recent global economic prospect is published by World Bank. तो अगर वर्ल्ड बैंक के बारे में बात करें तो वर्ल्ड बैंक क्या निकालता है report, the global the global economic prospects. और वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक कौन निकालता है, ये आईएमएफ निकालता है। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। यहां पर आप देखेंगे इस क्वेश्चन के बारे में कि NavIC, navigation with Indian constellation, considered the following statement about that. तो यहां पर क्या है ये, ठीक है, तो NavIC has seven geostationary satellites situated in much higher orbits to cover whole earth. तो सही में ऐसा है क्या? NVS zero one satellite is part of NavIC system. NavIC system is relatively more accurate than GPS because NavIC satellite provide dual frequency bands. तो क्या इसमें देखते हैं कौन कौन से स्टेटमेंट हमारे सही हैं। तो यहां हमको पता चलता है कि जो हमारा NavIC है उसके थ्री जियो स्टेशनरी आपके क्या है सैटेलाइट्स हैं, और उसके फोर जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट्स हैं। ठीक है, फोर जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट्स हैं। It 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 is covering Indian landmass and 1500 kilometre from Indian boundaries. तो स्टेटमेंट आपका फर्स्ट क्या है, गलत हो गया, क्योंकि यहां पर क्या बोल रहा है, यहां पर ये बोल रहा है कि it is much higher, it is situated in much higher orbit to cover the whole earth. तो सही में क्या होल अर्थ कवर हो रहा है? नहीं, ये इंडिया को कवर कर रहा है और इंडिया के आसपास लगभग डेढ़ हजार किलोमीटर को कवर कर रहा है। India is going to launch replacement satellites NVS zero one onwards for the current seven navigation satellite constellation of IRNSS services या सीरीज। ठीक है, तो जो हमारा IRNSS series था उसको ये रिप्लेस करने वाली है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको थोड़ा सा याद रखना। The GPS use uses the GPS uses as a single frequency band while NavIC satellites use dual frequency bands L5 band and LS band, which is why the system is relatively more accurate than GPS. ठीक है, तो यहाँ डुअल बैंड होता है, तो स्टेटमेंट थर्ड आपका सही है। अब आइए दूसरा हम लोग देखते हैं क्वेश्चन। यहाँ पर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन पे क्वेश्चन है। Consider the following statement. The Doha round led to the formulation of World Trade Organization in 1995. तो सही में क्या दोहा राउंड था, उन्नीस सौ पचानवे था क्या? द गैट 19, ठीक है, GATT 1994 is an international treaty binding upon all WTO member. तो जितने भी WTO member हैं उनके ऊपर जो इंटरनेशनल ट्रीटी गैट है वो लागू होती है। The highest authority of WTO is the ministerial conference which must meet at least every two years. हर दो साल में एटलीस्ट मिलना चाहिए, जो हमारी हाईएस्ट अथॉरिटी है। तो यहां पर देखिए आप, Uruguay round, Uruguay round conducted from 1987 to 1994 culminated in the Marrakesh agree, Marrakesh agreement established the World Trade Organization. तो याद रखिएगा कौन सा है, मराकेश अग्रीमेंट है, ठीक है, मराकेश अग्रीमेंट है, जहां जिसकी जहां पर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन सेटअप हुआ। दी यू नो गैट 1994, ये ऑब्वियस सी बात है, is concerned with the trade in goods and is international treaty binding upon all WTO members. तो गैट जो है ये बेसिकली बात करता है किसके बारे में बात करते हैं, जो हम लोग गुड्स में ट्रेड करते हैं, जो हम लोग माल में व्यापार करते हैं, और ये सभी डब्ल्यूटीआई जो मेंबर्स हैं, डब्ल्यूटीओ सॉरी जो मेंबर्स हैं उन पर लागू होता है, और ये गैट 1994 में आया था, ठीक है। The top most decision making body of the WTO is the ministerial conference which usually meets every two years. तो ये भी सही है, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं यहां पर एक और इंडियन इकोनॉमी पे क्वेश्चन आपका। Vostro account refers to Indian banks account with a foreign bank in foreign currency in the foreign country, ठीक है। वोस्ट्रो अकाउंट क्या होता है? Vostro account refers to Indian bank account, ठीक है। ये इंडिया का bank account, Indian banks account है, भारतीय बैंक अकाउंट है, with a foreign bank in foreign currency in the foreign country, ठीक है। मतलब कि यहां पर एक फॉरेन बैंक भी इसके साथ है, फॉरेन करेंसी फॉरेन कंट्री में। For opening of special rupee vostro account prior approval of RBI would be required, ठीक है। तो ये देखते हैं क्या सही है इसमें। तो इसमें अगर आप लोग देखेंगे तो हमारा जो पहला स्टेटमेंट है वो गलत है। अब rupee vostro account is a foreign bank account, ठीक है। सबसे पहली चीज कि ये इंडिया बैंक अकाउंट नहीं है, it is a foreign bank account with an Indian bank in rupees in India, ठीक है। तो याद रखिएगा ये चीज कि ये फॉरेन बैंक अकाउंट है जिसमें Indian bank in rupees in India रहता है, ठीक है। An Indian bank's account with a foreign bank in foreign currency in the foreign country is referred to as Nostro account and not Vostro account. Vostro account होता है जो foreign bank अकाउंट होता है इंडिया में, इंडियन रुपीज में है, और वोस्ट्रो अकाउंट का बैंक होता है इंडियन अकाउंट जो कि फॉरेन में है, फॉरेन कंट्रीज में है, फॉरेन रुपीज में है, फॉरेन करेंसी में है, ठीक है। Rupee vostro account are used to the settlement of international trade through Indian rupees. तो ये किस लिए होता है बेसिकली वोस्ट्रो अकाउंट? तो वोस्ट्रो अकाउंट ऑब्वियसली बात है ट्रेड के लिए होता है, ट्रेड में जो आपका पैसा का लेन देन होता है उसके लिए होता है। तो पहला स्टेटमेंट आपका गलत है। Yes, for opening special rupee vostro account prior approval of RBI would be required. Obviously बात है, इंडिया में अगर कोई फॉरेन का बैंक अकाउंट आपको खुलवा रहा है, ठीक है, खोलना है, तो उसके लिए आरबीआई की अप्रूवल की जरूरत आपको पड़ेगी, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्या, ये हो गया आपका थर्टी फोर्थ क्वेश्चन। एंड अब हम लोग बात कर रहे हैं बड़ी फेमस प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के बारे में। द प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, जिसको पीएम जय बोलते हैं हम लोग, is the largest health insurance scheme in the country, covering hospitalization expenses for a family for rupees 5 lakh rupees a year, एक साल में 5 लाख रुपए।
सही है क्या? We will see. The amount PMJAY is intended to cover only secondary and tertiary care expenditures incurred. तो यहां बोला जा रहा है कि जो आपका सेकेंडरी है ना और टर्शरी एक्सपेंडिचर है बस वही कवर होगा, मेन प्राइमरी एक्सपेंडिचर नहीं। There is no cap on family size and age under the scheme to ensure that nobody is left behind. तो ऐसा बोला गया है कि यहां पर कोई फैमिली साइज के बारे में बात नहीं की गई है। कहा गया है कि भैया सभी के लिए यह हेल्थ, पूरे परिवार में कोई भी हो सबके लिए चालू है। तो क्या सही है स्टेटमेंट? तो देखते हैं ये सही है कि नहीं है। तो आपको पता चलेगा यहां पर कि पहला स्टेटमेंट की ये क्या है, फ्री कवरेज है पांच लाख रुपए पर फैमिली पर ईयर। तो पहला स्टेटमेंट आपका क्या है, सही है बेसिकली, ठीक है। आ, दूसरा स्टेटमेंट याद रखिएगा क्या है कि एट एनी गवर्नमेंट और इवन एम्पैनल्ड प्राइवेट हॉस्पिटल्स। तो ऐसा नहीं है कि आपको केवल और केवल सरकारी अस्पताल में मिलेगा, कई सारे ऐसे आपके निजी अस्पताल हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं जो कि एम्पैनल्ड है, मतलब कि उसमें पैनल्ड हैं, ठीक है, पूरे इंडिया में, वहां पर भी आपको मिलेगा, है ना। और याद रखिएगा कि ये जो है it is from secondary and tertiary medical care facilities and not primary medical care facility, ठीक है। तो स्टेटमेंट वन और टू आपका सही है। Under PMJAY there is no restriction on the basis of family size, age और जेंडर। कितने भी हो यार, कोई भी हो, महिला हो पुरुष हो, कोई मतलब नहीं, सब कवर होंगे इसमें, ठीक है। चलिए अब यहां पर हम लोग बात करने वाले हैं किसके बारे में, इंडियन इकोनॉमी पे। एक और क्वेश्चन है आपका हेडलाइन इन्फ्लेशन। यहां पर एक और आपका इन्फ्लेशन के बारे में बात हो रही है। Headline inflation covers volatile food prices and fuel prices, whereas core inflation does not cover volatile food prices and fuel prices. तो सही में ऐसा है क्या? We will see, ठीक है, कि कोर इन्फ्लेशन में आपका जो हमारे वोलेटाइल फूड प्राइसेस होते हैं, भाई दाम जो होते हैं अनाज के ऊपर नीचे होते हैं, तेल के दाम ऊपर नीचे होते हैं, तो क्या ये कोर इन्फ्लेशन में कंसिडर नहीं होता है? और ये जो कंसिडर होता है ये हेडलाइन इन्फ्लेशन में कंसिडर होता है? We will see. Core inflation is more volatile than the headline inflation. अब दूसरी चीज कुछ और है, कोर इन्फ्लेशन जो होता है वो मोर वोलेटाइल होता है, ऐसा बोला रहा है। तो यहां पर आप देखेंगे कि ऐसा नहीं है, सेकंड स्टेटमेंट आपका जो है गलत है। Core inflation is the inflation related to all commodities, goods and services in the economy minus the minus the volatile food prices and fuel prices. मतलब कि हम लोग यहां पर जो है जब बोलते हैं कि कोर इन्फ्लेशन हमारा बढ़ रहा है तो उसमें हम लोग फूड प्राइसेस को और फ्यूल प्राइसेस को, तेल के दामों को और खाद्य दामों को इंक्लूड नहीं करते हैं। इसका मतलब हेडलाइन इन्फ्लेशन जो है वो करता है क्या, वो करता है ऐसी इकोनॉमी, ऐसी, ऐसी इकोनॉमी की कमोडिटीज को, गुड्स को और सर्विसेज को जो कि क्या होते हैं, जो कि बेसिकली आपके बहुत वोलेटाइल होते हैं, जैसे food prices and fuel prices. तो स्टेटमेंट वन सही है। Since the prices of fuel and food items tend to fluctuate and create noise in inflation computation, core inflation is less volatile than headline inflation. तो स्टेटमेंट सेकंड आपका जो था, जो कह रहा था कि ये ज्यादा वोलेटाइल होता है कोर इन्फ्लेशन, वो गलत है और पहला स्टेटमेंट आपका सही है, ठीक है। इसका मतलब ए आपका पहला स्टेटमेंट सही है। अब आते हैं हम लोग अपने दूसरे थर्टी सेवेंथ क्वेश्चन पे, जो कि बात कर रहा है गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स की, जीएसटी की बात कर रहा है, है ना। अगेन इकोनॉमी के क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट होते हैं, आप जानते हैं कि 2022 में बहुत सारे इकोनॉमी के क्वेश्चंस आए थे और करंट रिलेटेड बहुत ज्यादा थे, करंट और आप कह सकते हैं स्टैटिक पोर्शन से थे। तो हमारा एम यही है कि PW UPSC वाला आपको ऐसे क्वेश्चंस प्रिपेयर कराए, ऐसे क्वेश्चंस को आपको प्रेजेंट करे जो कि आपके प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। In the GST council states have only two third voting rights whereas centre has one third votes, ठीक है। तो यहां पर बोला है कि जीएसटी काउंसिल में अगर बात करें तो जो राज्य होते हैं उनके पास केवल टू थर्ड वोटिंग राइट्स होता है, जैसे जबकि सेंटर के पास जो होता है वो वन थर्ड होता है, मतलब वन थर्ड आपके सेंटर के पास कम होता है और स्टेट के पास ज्यादा होता है। Any decision can be made in the GST council if it gets 75% of the votes, ठीक है। अगर 75% वोट मिल जा रहा है तो आपके जीएसटी काउंसिल में कोई भी डिसीजन बनाया जा सकता है। Cess and surcharges by the centre are part of GST, तो जो सेस और सरचार्जेस होते हैं ये जीएसटी का ही पार्ट है। तो आइए देखते हैं इसमें कौन कौन से स्टेटमेंट सही है। अगर हम लोग यहां पर बात करें कि जो जीएसटी काउंसिल है is divided in such a way that the central will have only one third voting right whereas the state have you know two third voting rights, ठीक है। तो यहां पर याद रखना है the decisions are taken by 75% vote, ठीक। तो दोनों स्टेटमेंट आपके सही हैं, पहले और सेकंड। लेकिन बात करें सेस की, सेस कहां आता है, जैसे एजुकेशन, कृषि कल्याण, स्वच्छ भारत, यहां पर आप सेस टैक्स लेते हैं। एंड सरचार्जेस जो होते हैं आपके charge by centre are currently not part of GST, ये जीएसटी का पार्ट नहीं है। इसका मतलब कि ये जो है बटता नहीं है पैसा, ठीक है, ये सरकार, केंद्र सरकार के पास पैसा आता है। तो स्टेटमेंट सेकंड आपका गलत है। अब क्वेश्चन हमारा है कौन सा, क्वेश्चन है थर्टी एट, और ये अगेन बात कर रहा है किसके बारे में, देखिए ये बात कर रहा है यहां पर the aggregate technical and commercial losses of discoms could be reduced with the installation of smart meters. तो यहां पर बात कर रहा है बिजली के बारे में और कह रहा है कि बिजली में जो aggregate technical and commercial losses हम लोग को डिस्कॉम झेल रहा है वो कैसे कम हो सकते हैं, वो कम हो सकते हैं कि आप स्मार्ट मीटर यूज करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। देखते हैं, we will see whether it is correct और not. The reduction in AT and C losses have resulted in the reduction in the gap between the average cost of supply and the average realisable revenue, ठीक है। तो ये बात कर रहा है कि यहां पर जो लॉसेज हैं, ठीक है, उनमें जो लॉसेज पे रिडक्शन आए हैं वो क्यों है reduction, it is a reduction in reduction the gap between the average cost, जो हमारा एवरेज कॉस्ट है और जो हमारा एवरेज कॉस्ट ऑफ सप्लाई है हमारा, और जो एवरेज रियलाइजेबल रेवेन्यू है, उनके बीच में गैप क्या हुआ है, कम हुआ है। तो स्टेटमेंट आपका देख लीजिए यहां पर, तो स्टेटमेंट आपको पता चलेगा कि हमारा स्टेटमेंट दोनों क्या है, सही है। The concept of aggregate technical and commercial losses provides a realistic picture of loss situation in the context it is measured, ठीक है, सही बात है। It is combination of energy loss, यहां पर कॉम्बिनेशन किसका है, एनर्जी लॉस का है, that is technical plus theft plus inefficiency in billing, ठीक है। तो यहां पर एक चीज याद रखिएगा, जब बात होती है यहां पर एनर्जी लॉस की, तो एनर्जी लॉस में क्या क्या आ रहा है, टेक्निकल लॉस, चलो ठीक है, चोरी और इनएफिशिएंसी, बिल पेमेंट ही नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। प्लस कुछ आपका कमर्शियल लॉस भी होता है टेक्निकल के अलावा, एनर्जी लॉस के अलावा कॉम्बिनेशन में, default in payments, inefficiency in collection, तो ये भी है, पैसा ही नहीं कलेक्ट कर पा रहे हैं, प्लस आप पैसा देना ही नहीं चाह रहे हैं, डिफॉल्ट है। तो यहां पर अगर हम कुल, कुल मिला के बात करें एटी एंड सी लॉस क्या होता है, तो एटी सी लॉस जो होता है energy input minus energy billed, ठीक है। तो एनर्जी जितनी दी गई और एनर्जी जितनी बिल गई गई into hundred upon energy input, ये आपका क्या है, फॉर्मूला है। इससे आपको मतलब नहीं होना चाहिए। ये जरूर आपको मालूम होना चाहिए जो स्मार्ट मीटर्स हैं वो इलेक्ट्रिसिटी थेफ्ट को, जो हमारी बिजली की चोरी है, इलेक्ट्रिसिटी थेफ्ट, उसको क्या कर सकते हैं, ये हमारे रिड्यूस कर सकते हैं, ठीक। The reduction in AT and losses has resulted in the reduction in the gap between the average cost of supply and average realizable revenue. तो एकदम सही बात है यहाँ पर। तो ये जो गैप है, गैप की वजह से क्या हो रहा है, गैप की वजह से रिडक्शन आ रहा है, गैप में रिडक्शन तो एटी एंड सी लॉसेज में रिडक्शन, ठीक है। यहां पर अब बात करते हैं हम लोग किसके बारे में, यहां बात करते हैं provision of sixth schedule shall apply to the administration of the tribal areas in Ladakh. तो जो हमारे लद्दाख के ट्राइबल एरियाज हैं, ठीक है, वहां पर, वहां पर सिक्स्थ शेड्यूल लगना चाहिए उनके एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, ठीक है। पहली लाइन ये बोलते हैं, under the provision of sixth schedule the president has the power to create a new autonomous, autonomous district region, district या रीजन, और to alter the territorial jurisdiction of any autonomous district और ऑटोनोमस रीजन, ठीक है। तो यहां पर ये क्या बोला है कि ये जो पावर है सिक्स्थ शेड्यूल में प्रेसिडेंट के पास पावर है। क्या पावर है कि ये क्रिएट कर सकता है, क्या क्रिएट कर सकता है, एक नया ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट या कोई क्षेत्र, या जो टेरिटोरियल रीजन्स हैं आपके पहले से, उनको क्या कर सकता है, उनके टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन को, ठीक है, चेंज कर सकता है, ऑल्टर कर सकता है, ठीक है। The decision of the district council courts can not be challenge in district court. यहां पर बात करिएगा कि ये कहा गया है कि जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल कोर्ट्स हैं इनमें इनको चैलेंज नहीं करा जा सकता है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में। तो क्या सही में तीनों ऑप्शन आपको सही लग रहे हैं? तो लेट्स अंडरस्टैंड। यहां पर अगर आप देखेंगे तो जो पहला स्टेटमेंट आपका है कि the sixth schedule contains provisions related to administration of tribal areas in the state of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram, जिसको हम बोलते हैं क्या, एएमटीएम, ठीक है, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। तो एएमटीएम है जो है, जो कि सिक्स्थ शेड्यूल के लिए, लद्दाख के लिए ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है। Under the sixth schedule the governor has the power to create a new autonomous district region and not the presidents. तो ऑब्वियस बात है, यहां पर जब राज्य के बारे में बात हो रही है तो सिक्स्थ शेड्यूल में किसको पावर दी गई है, यहां सिक्स्थ शेड्यूल में पावर दी है गवर्नर को एंड प्रेसिडेंट को नहीं, ठीक है। No other courts except the high courts and supreme courts has the jurisdiction over suits और cases of the council courts, ठीक है।
तो यहां पर जो आपका सही बात है, जो हाई कोर्ट है, सॉरी जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में आप इसको चैलेंज नहीं कर सकते हो। आपको चैलेंज अगर करना है इनके डिसीजन को, district court, district council court के डिसीजन को, तो आप कहां चैलेंज करेंगे? आप चैलेंज करेंगे या हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है। तो आप इस तरीके से देख सकते हैं कि आपका यहां पर दो स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। पहला स्टेटमेंट गलत है, यहां पर लद्दाख नहीं होना चाहिए, एएमटीएम होना चाहिए, ठीक है, एएमटीएम, ठीक है। और दूसरा यहां पर आपका जो है गवर्नर के पास पावर है, ना कि प्रेसिडेंट के पास, ठीक है। और तीसरा स्टेटमेंट आपका सही है, इसका मतलब थर्ड जो डी ऑप्शन है आपका वो सही है इसका। अब आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, fortieth question. In context of Indian economy consider the following statements. The eight core industries of India represents about 40% of the weight of the items that are included in the index of industrial production in which electricity has the highest weightage. तो यहां पर क्या बात हो रही है? यहां पर बात हो रही है हमारे किसके बारे में? एट कोर इंडस्ट्रीज के बारे में, जो कि बेसिकली क्या कर रहा है, रिप्रेजेंट करता है 40% of the weight of the total industries industrial production में। और इसमें आप कह सकते हैं कि जो हाईएस्ट वेटेज है वो कह रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी को है। तो क्या ये सही है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। Index of industrial production is compiled and published monthly by National Statistical Office. सही है क्या? We will see. IIP, ठीक है, आईआईपी जो है हमारा, जिसको बोलते हैं इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, ये बेसिकली बताता है कि इंडस्ट्रियल ग्रोथ हमारी कितनी हो रही है, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, है ना। तो is the only measure of the physical volume of production. तो क्या इसमें सही है, हम लोग देखते हैं। आईआईपीए के बाद, आईआईपी के बारे में अगर हम लोग बात करें तो IIP is an indicator that measures the changes in the volume of production of industrial product during the given period. तो बेसिकली बता रहा है कि कितना प्रोडक्शन हो रहा है, कितना प्रोडक्शन गिर रहा है, इसके बारे में बताता है हमें IIP. It is compiled and published monthly by National Statistics Office, Ministry of Statistics and Programme Implementation. तो सेकंड स्टेटमेंट आपका जो है दैट इज करेक्ट, ठीक है। Eight core industries comprises 40.27% of the weight of the items including the index of industrial product production, ठीक है। और इसमें अगर हम लोग बात करें तो यहां पर आपको याद रखना होगा कि इलेक्ट्रिसिटी नंबर वन नहीं है, यहां पर नंबर वन कौन सी इंडस्ट्री है, रिफाइनरी प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है। तो हमारे जो रिफाइनरी प्रोडक्ट्स हैं वो नंबर वन है, ना कि इंडस्ट्रीज। लेकिन यहां पर आप सीक्वेंस देख लीजिए, refinery products, electricity, steel, coal, crude oil, national natural gas, cement and fertilizers. तो ये सीक्वेंस आपको एट कोर इंडस्ट्रीज की याद रखनी है। तो इस हिसाब से आप अगर देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि यहां पर पहला स्टेटमेंट हमारा क्या है, पहला स्टेटमेंट आपका is not what, is not correct, ठीक है। आ, दूसरी चीज आपको यहां पर याद रखनी है कि आ, जो सेकंड स्टेटमेंट है दैट इज करेक्ट, ठीक है। और आपका जो तीसरी है दैट इज फिजिकल वॉल्यूम बताता है, ये भी करेक्ट आपका है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर इसका हो जाएगा टू एंड थ्री, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, यहां पर इसको सही कर लीजिएगा, this is B, answer will be B two and three, ठीक है। चलिए अब यहां पर बात हो रही है किसके बारे में, यहां पर बात हो रही है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स के बारे में, ठीक है। इंडिया जानते हैं बहुत सारी कंट्रीज के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स कर सकती है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट बेसिकली होता क्या है, ठीक है, तो इसके बारे में देखते हैं। Tariffs on items covering substantial bilateral trade are eliminated between the partner countries, however each maintains a fixed tariff structure for non members. तो क्या सही में ऐसा होता है कि यहां पर जब हम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स के बारे में बात करते हैं तो ये बेसिकली क्या होता है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स में आपके ये हो सकता है कि एक से दो से ज्यादा कंट्रीज के साथ हो, ऐसा भी हो सकता है ग्रुप में हो, ठीक है, और यह हो सकता है ये बायलैटरल हो, ऐसा भी हो सकता है। तो यहां पर जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स के जो टैरिफ्स होते हैं, बेसिकली जो आपका कस्टम चार्ज लगता है, ड्यूटी लगती है, टैक्स लगता है, उसको ये क्या करते हैं, उसको ये हटाने की कोशिश है फ्री ट्रेड करने का, कि भैया आप मेरी कंट्री में करो सप्लाई, मैं आपकी कंट्री में करता हूं, कोई पैसा चार्ज नहीं करता है कस्टम पे, ऐसी चीज होती है। लेकिन क्या यहां पर जो पार्टनर कंट्रीज होती हैं उनके लिए नॉन मेंबर जो होते हैं, क्या उनके लिए फिक्स टैरिफ स्ट्रक्चर होता है? We will see. So far India has signed 19 FTAs, सही में क्या 19 FTAs with its trading partner including UK, ठीक है। तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो हमारा पहला स्टेटमेंट है वो भी गलत है और सेकंड स्टेटमेंट भी गलत है। क्यों? देखिए, जो ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता है, it is between two or more countries और trading blocs that primarily agree. Trading blocs मतलब हो गया जैसे यूनियन, यूरोपियन यूनियन एक ट्रेडिंग ब्लॉक है, ठीक है, वहां पर एक कंट्री से ज्यादा कंट्रीज हैं। तो यहां पर कहा गया है कि दो या दो कंट्री या कोई ट्रेडिंग ब्लॉक्स के साथ आपका प्राइमरी एग्री करते हैं किस चीज के लिए, टू रिड्यूस और eliminate what custom tariffs. तो ऑब्वियसली बात है जो आपके कस्टम ड्यूटीज होते हैं उनको खत्म करने के लिए, and non tariff barriers on the substantial trade between them, ठीक है। तो ऑब्वियस बात है यही लेन देन की बात है कि फ्री में काम हो जाए। However each maintain individual tariff structure for non members, ठीक है, यहां पर नॉन मेंबर्स के लिए क्या होता है, इंडिविजुअल टैरिफ स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। जबकि यहां पर क्या लिखा हुआ है, यहां पर लिखा हुआ है कि देखेंगे आप यहां पर तो क्या लिखा हुआ है, इंडिविजुअल टैरिफ होता है यहां पर, और ये कह रहा है कि फिक्स टैरिफ होता है, but that is individual tariff, हर के साथ अलग एक टैरिफ स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो आपका जो टैरिफ स्ट्रक्चर यूके के साथ है वो टैरिफ स्ट्रक्चर आपके साथ यूएई के साथ नहीं होगा, उसके लिए अलग होगा, सबके लिए अलग अलग होता है, ठीक है। आ, दूसरी बात यहां पर समझ लीजिएगा कि आ, अगर हम लोग को समझना है सेकंड, तो पहला स्टेटमेंट आपका क्या हो गया, गलत हो गया। दूसरा स्टेटमेंट अगर आप देखेंगे कि इंडिया ने अभी तक तेरह FTA free trade agreement sign करे हैं, जिसमें से जिसमें इंडिया अगर बात करें हम तो India UK FTA is under negotiation state, तो अभी वैसे भी उन्नीस नहीं हुए हैं, तेरह हुए हैं। और जो यहां पर बात करी गई है क्या कि यहां पर बोला गया है कि इसमें यूके भी इंक्लूडेड है, तो यूके के साथ अभी हमारे नेगोशिएशन चल रहा है, यूके के साथ अभी हम लोग ने बात नहीं फिक्स करी है, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट आपके क्या हो गए, गलत हो गए, ठीक है। तो नीदर वन नॉर टू आपका स्टेटमेंट डी सही है इसका आंसर, ठीक है। अब यहां पर बात करें किसके बारे में, देखिए यहां पर ये न्यूज में रहा है, चर्चा में रहा है क्या, बेपोर उरु। बेपोर उरु क्या थी? ये बेसिकली एक आपका शिप है, ठीक है, ये एक नाव है और ये नाव एंशिएंट टाइम से यूज कर रहे हैं लोग, और ट्रेड का ये सिग्नल बताता है कि हमारा जो अरब कंट्रीज है उनके साथ क्या रिलेशन था, कमर्शियल रिलेशन कितना अच्छा था और ट्रेड रिलेशन हमारा था, ठीक है। तो ये बेसिकली बेपुर उरु के बारे में बात करी गई है। तो ये बेपुर उरु कहां पर है, क्या उड़ीसा में है? We will see. तंदूर यहां पर रेड ग्राम जो है क्या ये तेलंगाना में है? राक्षी रा, रक्त सी कार्पो एप्रिकॉट, ये भी आपका एक फूड है, रक्त सी कार्पो एप्रिकॉट, क्या ये असम में है या कहीं और है? या अलीबाग व्हाइट अनियन ये महाराष्ट्र में है। तो देखिए अलीबाग व्हाइट अनियन महाराष्ट्र में है, ठीक है। जहां तक हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, यहां पर अगर हम बात करें तंदूर रेड ग्राम के बारे में तो ये भी तेलंगाना में है। लेकिन जब हम बात करते हैं बेपुर उरु के बारे में जो कि न्यूज में रहा है, ठीक है, ये केरला में है, केरला में है, ठीक है। और जीआई टैग के लिए, जीआई टैग के लिए क्या हुआ है, अप्लाई करा गया है, ठीक। इसमें क्या करा गया है, जीआई टैग के लिए अप्लाई करा गया है। अभी जीआई टैग मिला नहीं है इसको, लेकिन जीआई टैग के लिए अप्लाई करा गया है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन के लिए अप्लाई करा गया है, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें तो यहां इनको जीआई टैग मिल चुका है जो कि तेलंगाना से रिलेटेड है। हाँ, ये एप्रीकॉट जो है it is related with Ladakh, ठीक है, ये लद्दाख में मिलता है। कौन सा? रक्त सी कार्पो जो है वो लद्दाख में मिलता है। अलीबाग व्हाइट अनियन, अलीबाग आप जानते हैं महाराष्ट्र में है, तो ये आपका आ, दो इसमें सही है स्टेट आपके, ठीक है, मतलब कि महाराष्ट्र आपका महाराष्ट्र सही है एंड तेलंगाना सही है, इसका मतलब बी ऑप्शन आपका सही है। अब लास्ट क्वेश्चन पे हम आ जाते हैं। लास्ट क्वेश्चन पे अगर आप देखेंगे तो this is the consider the following statements. यहां पर दिया हुआ है क्या, यहां पर दिए हुए हैं डैम्स, ठीक है, यहां पर दिए हुए हैं डैम्स, जैसे कि अलमट्टी डैम। अलमट्टी डैम क्या कृष्णा नदी पे है? मुल्ला पेरियार डैम जो है, क्या पेरियार, पेरियार शब्द सुना होगा, एक नदी है, क्या ये पुनानी रिवर पे है? परम्बिकुलम आपने नदी का नाम सुना होगा, क्या ये कावेरी नदी पर है? ठीक है, तो इनमें से आपको देखना है कि कौन सा मैच कर रहा है, ठीक है। तो आप एक चीज तो फॉर श्योर है कि यहां पर मुल्ला पेरियार जो है ये मैच नहीं कर रहा है, because ये कहां पर होगा, ये ऑब्वियस सी बात है इसका रिलेशन पेरियार से होगा। मुल्ला पेरियार जो है कहां पर है? मुल्ला पेरियार जो डैम है ये इडुकी डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, थेकडी नामक एक आपकी प्लेस है, वहां पर केरला में है, राइट। यहां पर आप अगर देखेंगे इन सारे डैम्स के बारे में तो ये अलमट्टी डैम आपको कहां मिलेगा, तो अलमट्टी डैम जो है ये आपको नॉर्थ कर्नाटक में मिलता है। तो ये अगर इसके बारे में बात करें तो ये कहां पर है, कृष्णा नदी पे है। दूसरा मुलियार और पेरियार नदी जहां मिलती है वहां पर मुल्ला पेरियार डैम बना हुआ है। तो मुलिया भी, मुल्ला भी एक क्या है, मुल्ला भी एक नदी है, पेरियार भी नदी है। पेरियार हालांकि बड़ी नदी है, लेकिन जहां पर मुल्ला और पेरियार मिलते हैं वहां पर मुल्ला पेरियार डैम है। इस पे बार बार बात इसलिए होती है क्योंकि ये बड़ा डेंजरस डैम है, इसकी जो कैपेसिटी है पानी को रोकने की उससे ज्यादा यहां पानी रोका जा रहा है। ये बहुत पुराना है, तो हो सकता है अगर बाढ़ टूटेगा तो आप समझ सकते हैं तमिलनाडु और केरल में तबाही होने वाली है। वहीं अगर हम लोग बात करें परम्बिकुलम डैम के बारे में तो परम्बिकुलम रिवर पे ये बेस्ड है। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे, इस तरीके से देखेंगे तो हमारा आज का जो सेशन है वो सेशन खत्म होता है। इन 43 क्वेश्चंस में आपने बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो स्टैटिक और करंट से रिलेटेड सीखी होंगी, और ये नेत्रा बैच जो है मुझे पूरी उम्मीद है अगर आप सारे लेक्चर्स को फॉलो करेंगे, ठीक है, तो आप याद रखिएगा प्रीलिम्स में आपको ये बहुत ज्यादा हेल्प होने वाली है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीक नेत्रा सीरीज के साथ। तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.